यार घर पे तो क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन पेपर में क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो पाते हैं maths के। यार maths बहुत टफ है। ऐसे कई सवाल आपने सुने होंगे। इन सभी सवालों का जवाब ये है, लैक ऑफ बेसिक कॉन्सेप्ट। चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, या आप टेट की तैयारी कर रहे हो, या आप स्टेट लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, या आप फोर्थ क्लास में हो या फिफ्थ क्लास में हो या टेंथ क्लास में हो, किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हो, हर जगह maths जरूरी हो जाता है। चाहे आप आईएएस का पेपर दे रहे हो, चाहे आप प्यून का पेपर दे रहे हो, हर एग्जाम में कहीं ना कहीं maths इंपॉर्टेंट है। और maths को सही करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? आपका बेसिक कॉन्सेप्ट का क्लियरेंस। तो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट को सही करने के लिए, जो आपका maths का एक डर है, उस डर को भगाने के लिए मैं लेके आ रहा हूँ रात में 8 से 9 let's play with maths only on Adda247। यार मुझे maths बिल्कुल समझ में नहीं आती है। यार घर पे तो क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन पेपर में क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो पाते हैं maths के। यार maths बहुत टफ है। ऐसे कई सवाल आपने सुने होंगे। इन सभी सवालों का जवाब ये है, लैक ऑफ बेसिक कॉन्सेप्ट। चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप रेलवे की तैयारी।
हेलो गुड आफ्टरनून एवरीवन, कैसे हो बच्चों? होपफुली सही हो गए। तो आप लोगों के लिए क्या है, आज आपको पता है कि आज pipe and cistern की क्लास होने वाली है। टाइम एंड वर्क हमने तीन दिन किया था। टाइम एंड वर्क हमने बेसिक क्वेश्चन भी किए, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी किए, अच्छा क्वेश्चन भी किया। आप मेहनत करते रहो, सिलेक्शन होगा ही। बस मोस्टली है, बेसिकली क्या है, मैं बार बार बस वही समझाता हूँ कि सिलेक्शन टोटली डिपेंड करता है आप पे। आपका सिलेक्शन सिर्फ टोटली डिपेंड करता है आप पे। स्टूडेंट का सिलेक्शन जो होता है, मैं बार बार बोलता हूँ, वो स्टूडेंट पे डिपेंड करता है, टीचर इंस्टीट्यूट कुछ नहीं करता है। आप किसी भी टीचर से पढ़ो ना पढ़ो, आप कोई कोचिंग ज्वाइन करो ना करो, अगर आप मेहनत करोगे तो कंफर्म एक सिलेक्शन होगा, कंफर्म है। बस ईमानदारी से, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ईमानदारी से अपने दिल पे हाथ धर के कह सको कि हाँ हमने ईमानदारी से मेहनत किया है, तो मेहनत करोगे। और रेगुलरिटी, मैं बार बार बोलता हूँ कि डिसिप्लिन लाइफ में सक्सेस के लिए डिसिप्लिन सबसे ज़्यादा मायने रखता है। और मैं आपको फिर बार बार बोलता हूँ कि इसका प्रवचन देना बहुत ज़्यादा आसान है कि डिसिप्लिन में रहो, डिसिप्लिन में रहो। जो खुद बोलते हैं कि डिसिप्लिन में, वो खुद नहीं रहते। मैं खुद अपनी बात बताऊँ तो मैं डिसिप्लिन में नहीं रह पाता हूँ बिल्कुल। मेरे अंदर वो पंक्चुअलिटी, डिसिप्लिन बिल्कुल नाम की चीज़ मतलब पहले थी, जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था, मैं बहुत पंक्चुअल था, मैं बहुत डिसिप्लिन में था, चाहे वो स्कूल का हो या कॉलेज का हो। मेरे असाइनमेंट जो होते हैं ना, वो हमेशा अप टू डेट रहते हैं, मतलब समय से पहले बना कर तैयार रहता था।
और हमेशा ना एग्जाम्पल सेट होते थे, मतलब मेरी असाइनमेंट की कॉपी, मेरी नोटबुक, ये ना क्लास टीचर जो दिखाती थी सबको, या कॉलेज में भी मेरे असाइनमेंट एग्जाम्पल में दिए जाते थे। मुझे याद है कि मेरे कॉलेज में कई ऐसे मेरे असाइनमेंट्स हैं जो कॉलेज के लाइब्रेरी में रखे गए थे एज ए सैंपल। क्योंकि क्या होता है आपको पता होगा कि जब आप जूनियर होते हो तो आपको, आपको कोई भी चीज़ असाइनमेंट मिलता है तो वो क्या होता है कि आपको टीचर्स या आपके सीनियर्स देते हैं चलो ये ऐसा बनना चाहिए। तो मेरे, मुझे ऐसा गर्व है ये चीज़ों का कि मेरे कई सारे असाइनमेंट कॉलेज में जो है एज ए सैंपल कॉपी रखा गया था कि आप इसको लाइब्रेरी में जमा कर दो as a sample copy. This is good. उसमें चलो हमने मेहनत किया, पंक्चुअल था, डिसिप्लिन था, तो this is the one type of success. तो वही फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि फिर लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हुई, बहुत जगह मैं पंक्चुअल नहीं रहा, डिसिप्लिन में नहीं रहा, तो जो एक ग्रोथ वो होता है अप, वो वाली बात अलग थी। तो वही चीज़ आपको मैं समझा रहा हूँ कि डिसिप्लिन बहुत जरूरी है लाइफ में। तो चलिए आज जो ये pipe and Cistern का जो टॉपिक है मैं इसके बारे में बता रहा हूँ आपको कि pipe and Cistern क्या होता है। Pipe and Cistern बेसिकली कह सकते हो टॉपिक जो है, आजकल जो क्वेश्चंस आ रहे हैं टाइम एंड वर्क से थोड़े से कम, Pipe and Cistern से ज्यादा आ रहे हैं। मैं आपको फिर बता रहा हूं क्योंकि क्या है तो ये एक ही टॉपिक, आप टाइम एंड वर्क बोलो या Pipe and Cistern बोलो, एक ही कॉन्सेप्ट होता है। इसमें क्या होता है कि एक निगेटिव वर्क का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा जुड़ जाता है। मैं फिर क्या समझा रहा हूं कि निगेटिव वर्क का कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसमें जुड़ जाता है, तो यह थोड़ा सा उससे अलग होता है, इसमें कॉन्सेप्ट थोड़े से अलग बनते हैं। ठीक है, चलिए शुरुआत करें। ठीक है, आप लोग शुरुआत करते हैं। तो पहले मैं आपको बताता हूं कि शुरुआत का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है। देखो मैं आपको बेसिक थ्योरी पढ़ा, पढ़ा रहा हूं अभी, तो आप अभी आराम से बहुत बारीकी से समझना थ्योरी, ताकि आगे जाके जब क्वेश्चंस बताऊं तो आपको प्रॉब्लम ना हो। तो देखो थ्योरी क्या समझ, ध्यान से समझते हैं। ठीक है, देखिए नॉर्मल थ्योरी यहां से शुरू करते हैं। जैसे मान लीजिए कि यह एक Pipe, यह एक टैंक है, इस टैंक को जो है ए फिल कर रहा है, यह ए फिल कर रहा है और यह बी भी फिल कर रहा है, यह बी भी फिल कर रहा है, यह फिल कर रहा है, यह भी फिल कर रहा है, और एक Pipe सी है जो ग्राउंड में है वो किसको क्या कर रहा है, खाली कर रहा है, एम्प्टी कर रहा है। ये क्या कर रहा है, Pipe सी इसको खाली कर रहा है, इससे पानी बाहर जा रहा है। तो अब आप देखो मान लो दिया है कि ए फिल कर सकता है मान लो 20 घंटे में, बी फिल कर सकता है इसे मान लो 15 घंटे में, और सी इसे खाली कर सकता है 10 घंटे में। क्या हो रहा है कि यह फिल कर रहा है, यह भी फिल कर रहा है, और यह खाली कर रहा है, एम्प्टी कर रहा है। यह क्या कर रहा है, एम्प्टी कर रहा है। यह क्या कर रहा है अपने पास, एम्प्टी कर रहा है। मान लो इसको ले लिया हमने, मान लो, अ, 12 ना लेके इसको 20 ले लिया मान लो, या इसको ऐसा करो ना, दिस इज द 10 ले लो और इसको ले लो तुम 12, ठीक है।
अब देखना ध्यान से, यह दो Pipe फिल कर और तीसरा क्या कर रहा है, इसे खाली कर रहा है। तो नॉर्मल सा कॉन्सेप्ट होता है कि बताओ कितनी देर में टैंक भर जाएगी या खाली हो जाएगी, यही सवाल है चीजों को, कितनी देर में टैंक भर जाएगा या खाली हो जाएगा। तो प्रैक्टिकली सोचो कि ये क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं। तो 20 10 12 का एलसीएम क्या हुआ, व्हाट will the LCM, 20 10 12 का एलसीएम 60 हो गया। मतलब यहां जो ये टोटल वर्क 60 आया, इट मींस कि टैंक की कैपेसिटी है, टैंक को फिल करना है, मतलब हमारा जो वर्क है वह क्या है, टैंक को फिल करना। तो टैंक का जो वॉल्यूम हुआ, टैंक की जो कैपेसिटी हुआ वो वहां 60 यूनिट हुआ। फिर मैं बता रहा हूं कि टैंक की कैपेसिटी यहाँ क्या हो गई, 60 यूनिट टैंक को कैपेसिटी हो गई, मतलब टोटल वॉल्यूम हो गया, ठीक है। अब यहाँ 1 आवर वर्क क्या हो गया, दिस इज द 3, 1 आवर क्या हो गया यहाँ 6, और 1 आवर वर्क क्या हो गया 5। अब ये बच्चे एम्प्टी कर रहा है, मतलब यहाँ माइनस वर्क होगा, क्या होगा, माइनस होगा। यहाँ ध्यान से देखना, मैं फिर समझा रहा हूं आप लोग, क्या होता है कि अभी शुरुआत में आते नहीं हो, लेट से आते हो, 10 मिनट 15 मिनट 20 मिनट आधे घंटे लेट से आते हो और फिर 5 मिनट देखते हो, फिर बोलते हो यार समझ में नहीं आया। तो बच्चे इसीलिए मैं बोलता हूं कि क्लास के अभी देखो थ्योरी पढ़ा रहा हूं, यहां अभी एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है। आप यह मत समझना कि सर तो अभी बेसिक पढ़ा नहीं, अभी जब क्वेश्चन आएगा तो देखेंगे, नहीं, क्वेश्चन आएगा देखेंगे। क्वेश्चन इसीलिए नहीं बन पाता क्योंकि अभी शुरुआत ही बेसिक आप वीक करते हो। तो अभी बहुत बारीकी से समझो, मैं एक एक वर्ड जो बोल रहा हूं वो काफी इंपॉर्टेंट है। ए फिल कर रहा है, बी फिल कर रहा है, सी एम्प्टी कर रहा है, मतलब दो पॉजिटिव वर्क कर रहे हैं और एक तीसरा नेगेटिव वर्क कर रहा है। ए पॉजिटिव वर्क कर रहा है, बी पॉजिटिव वर्क कर रहा है और सी क्या कर रहा है, नेगेटिव वर्क कर रहा है। एलसीएम हो गया 60, 60 मतलब टोटल वर्क, तो 60 यहां हो रहा है, इस टैंक की कैपेसिटी की बात कर रही है, the capacity of tank is 60 unit. 1 hour work हुआ 3 6 5, यह दोनों पॉजिटिव वर्क किया, यह नेगेटिव हुआ क्योंकि खाली हो रहा है। अब तीनों को जब ऐड करोगे 6 3 9 माइनस 5 मतलब ये 4। बच्चे अगर ये पॉजिटिव है मतलब कंफर्म है कि टैंक भरेगा, और अगर यहां नेगेटिव हो जाता तीनों का सम, अगर यहां नेगेटिव, नेगेटिव कब हो सकता, अगर ऐसा देता कि ए किसी काम को 25 में, बी इसी को 20 में और सी इसी को 10 घंटे में खाली कर सकता, यह एम्प्टी हो जाता। ये क्या हो जाता, यहां इधर लिखता हूं, अगर मैं यहां लिखता ऐसा, देखो ध्यान से मैं बताता हूं यहां कब नेगेटिव होता, जब ये ऐसा कॉन्सेप्ट होता, देखना ध्यान से, ऐसा होता कि ए फिल कर रहा है 25 घंटे में, बी फिल कर रहा है, यह फिल कर रहा है, देखो ध्यान से समझ समझाता हूं, यह फिल कर रहा है मान लो 20 घंटे में और यह एम्प्टी कर रहा है सी 10 घंटे में। तो अब यहां क्या हुआ कि 10 घंटे एम्प्टी कर रहा है, तो एलसीएम लिया आपने, क्या हुआ 50, यह 2, यह क्या 50 नहीं आएगा, इसका एलसीएम आ गया अपने पास 100 मान लो 100, तो यहां क्या आ गया 4, देख रहे हो आप, यहां क्या आ गया 5, यहां आ गया माइनस दस। अब सबको जोड़ोगे तो यहां क्या आ गया माइनस वन। इट मीन्स कि क्या हुआ कि इट मीन्स कि फाइनली टैंक खाली होगा, वो भरेगा ही नहीं कभी भी, वह टैंक फाइनली क्या होगा खाली होगा, मतलब क्योंकि तीनों का सम क्या है नेगेटिव आया, और यहां तीनों का सम क्या है पॉजिटिव, मतलब टैंक फाइनली भरेगा। ये चीज याद है। अब यह टैंक भर रहा है तो कितनी देर में भर जाएगा, तो कितनी देर में भर जाएगा? टाइमिंग इज टू क्या? Total work 60 upon total work यहाँ क्या मिला के 4, तो 60 बाय 4 मतलब 15 घंटे, तो 15 घंटे में टैंक फाइनली भर जाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, समझ में आ गया कॉन्सेप्ट में क्या बताने की कोशिश कर रहा था। अब देखो दूसरा एग्जाम्पल, अब इसका दूसरा एग्जाम्पल देखो, थोड़ा सा एडवांस लेवल एग्जाम्पल देखना ध्यान से। अभी सेम कॉन्सेप्ट है कि मान लीजिए कि ए जो है वह फिल कर सकता है 20 आवर्स में, बी फिल कर सकता है मान लीजिए 10 आवर्स में, और सी एम्प्टी कर सकता है 8 आवर्स में। यह एम्प्टी आ गया और यह फिल आ गया और यह फिल आ गया। अब क्या दिया हुआ है कि Pipe ए स्टार्ट हुआ 1 बजे, Pipe बी स्टार्ट हुआ 2 बजे या हाँ 2 बजे, और Pipe सी स्टार्ट हुआ 4 बजे। कितने बजे? 4 बजे। तो at what time tank will be totally full और फिल, कितने बजे टैंक या तो टोटली फुल हो जाएगा या खाली हो जाएगा। क्या है फिर से समझाता हूं। Pipe ए स्टार्ट हुआ 1 बजे, Pipe बी स्टार्ट हुआ 2 बजे और Pipe सी स्टार्ट हुआ 4 बजे, और ए और बी फिल कर रहा है और सी खाली कर रहा है, तो कितनी देर में टैंक फाइनली फुल हो जाएगा या खाली हो जाएगा, कितने बजे टैंक या तो भर जाएगा या खाली हो जाएगा। तो बच्चे अगर हमें देखूं कि 10 20 8 का एलसीएम 40 आ जाता है, मतलब टैंक की कैपेसिटी 40 आ गई। अब यह क्या करता है, 1 hour work 2, 1 hour work 4, 1 hour work 5, मतलब माइनस फाइव। अब ये कितने बजे स्टार्ट हुआ, 1 बजे। ये कितने बजे स्टार्ट हुआ, 2 बजे। और ये कितने बजे स्टार्ट हुआ, 4 बजे। तो बच्चे ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं कि सब अगर अलग-अलग टाइमिंग पे स्टार्ट हो तो जितने बजे तीनों स्टार्ट होते हैं उस टाइमिंग तक देखते हैं कितना वर्क हो चुका है। 1 बजे स्टार्ट हुआ ए, 2 बजे स्टार्ट हुआ बी, और सी जो है वह 4 बजे स्टार्ट होता है और वो खाली करने के लिए। तो अब कंपटीशन हुआ, जैसे मान लो कि ए खाना बना रहा है, ठीक है, बी भी खाना बना रहा है, या उसको छोड़ दो, एग्जाम्पल समझो, मान लो कि ए की जॉब लग गई, वो कमा रहा है, 2 साल बाद बी की भी जॉब लग गई, वो भी कमा रहा है, और फिर मतलब ए कमा रहा है, 1 साल बाद बी की भी जॉब लगी, वो भी कमा रहा है, और 2 साल बाद सी की शादी हो गई, या मतलब ए की शादी हो गई, ए की शादी हो गई, वो आ गई घर में कौन, सी, वह खर्च कर रही है, वो कमा नहीं रही है, वो खर्च कर रही है। तो मान लो ए 2 लाख रुपया कमाता है और बी 4 लाख रुपया कमाता है और सी 5 लाख रुपया खर्च करता है, मतलब 4 2 6 और माइनस 5 मतलब 1 ही लाख रुपया घर में बचेगा ना। यह दोनों भाई मिलकर 6 लाख कमाता है और एक की वाइफ जो है वो 5 लाख रुपया खर्च कर देती है, तो मतलब घर में 1 लाख बचता है। लेकिन शादी कब हुआ, यह फोर्थ में शादी हुआ, तो यह कमा तो रहा है एक से ही ना, तो बैंक में पैसा जमा किया होगा। तो 4 से पहले देखो बैंक, बैंक बैलेंस क्या था, तो 4 से पहले बैंक बैलेंस क्या था, तो यह कितने बजे शुरू हुआ था जॉब करना, 1 बजे। तो 1 से 3 कितने घंटे हुए, 3 घंटे, मतलब कह सकते हो 3 साल। तो 3 साल में कितना जमा किया, 2 इंटू तीन छह।
क्योंकि यहां एक बजे शुरू हुआ, ये दो बजे, ये चार बजे, तो पहले चार बजे से पहले देखो बैंक बैलेंस क्या है, ठीक है। अगर 2004 में शादी हो तो 2004 से पहले कमा के रखा था ना, क्योंकि शादी नहीं हुआ था, उसमें खर्चा था नहीं, तो दो इंटू तीन छह। यह दो बजे स्टार्ट हुआ तो दो से चार, इसको दो घंटे कमाया, मतलब दो इंटू चार मतलब आठ। अब यह बैंक बैलेंस आठ हो चुका है, आठ से चौदह हो चुका है। कितना जमा करना है? चालीस। तो चालीस में से चौदह भाग हो गया, मतलब कितना बचा आपके पास? बचा छब्बीस यूनिट। कितना बचा? छब्बीस यूनिट। अब यह छब्बीस यूनिट बचा, अब कितना टाइम लगेगा? छब्बीस काम बचा हुआ है, अब तीनों मिलके कर कितना पा रहा है? चार दो छह माइनस एक, छह माइनस पांच एक, मतलब छब्बीस घंटे। तो कब के बाद छब्बीस घंटे? चार बजे के बाद। तो चार बजे के बाद फिर छब्बीस घंटे लग गए, मतलब क्या हुआ? अगले दिन चार बजकर, अगले दिन चार बजेगा चौबीस घंटे में, अगले दिन क्या बचेगा? चौबीस घंटे में चार बज जाएगा और फिर दो घंटे, मतलब कह सकते हो सिक्स पी एम पे नेक्स्ट डे। ये क्या हुआ? नेक्स्ट डे। अगर यह पीएम है, अगर यह पीएम है, यह पीएम है, तो नेक्स्ट डे सिक्स पीएम पर टैंक फाइनली भर जाएगा। नेक्स्ट डे सिक्स पीएम पर टैंक फाइनली क्या हो जाएगा? भर जाएगा। किसी को कोई डाउट समझ में आया कॉन्सेप्ट की मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा था, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा था, यह क्लियर हुआ? किसी को कोई प्रॉब्लम समझ में आ गया? कहीं कोई दिक्कत नहीं? क्लियर है कॉन्सेप्ट? बताओ अगर क्लियर है। देखो कृष्णा कुमारी बोल रहे हैं सिंगल रहो हैप्पी रहो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, दिस इज गुड आइडिया, ठीक है। तो यह समझ में आया? अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है पूछ लो, ताकि क्योंकि मैं आगे और इसमें ट्विस्ट करने वाला हूं। सर माइनस में एक होगा ना, देखिए माइनस में कैसे एक होगा बच्चे, चार प्लस दो यह मिला के छह है, छह माइनस पांच एक हुआ ना, तो यह प्लस में है ना, ये माइनस में कहां आया? अगर यह दोनों मिला के ज्यादा है, यह दोनों भाई मिलके छह लाख कमाता है, वाइफ खर्च करती है पांच लाख, तो एक लाख रुपया फिर भी बैंक बैलेंस हो रहा है। प्रैक्टिकली एक लाख रुपया फिर भी बैंक बैलेंस हो रहा है, ठीक है, क्लियर है? नहीं समझ में आया, एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूं, ठीक है। जिनको समझ में आया प्लीज कीप पेशेंस, थोड़ी देर के लिए कीप पेशेंस कर लीजिए, समझ में आ जाएगा। थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, पेशेंस रखिए, अपने भाइयों को भी समझने दीजिए, भाइयों और बहनों को भी। देखिए एक बार फिर से देख लीजिए, कॉन्सेप्ट क्या था कि ए बीस घंटे बीस बीस घंटे में भर सकता है, बी दस घंटे में भर सकता है, सी आठ घंटे में भर सकता है। यह एक बजे शुरू हुआ, यह दो बजे शुरू हुआ, यह चार बजे शुरू हुआ। कितने देर में टैंक या तो भर जाएगा या तो खाली हो जाएगा। एलसीएम हो गया चालीस, एक घंटे का काम इसका हो गया दो, एक घंटे का काम इसका हो गया चार, एक घंटे का इसका काम हो गया माइनस पांच। तो बच्चे अगर तीनों को आप ऐड करते हैं तो यहां क्या आता है, यहां देखो दो चार माइनस पांच, this is the two, this is the four and this is the minus five, तो तीनों मिला के यह प्लस आया। अगर यहां चार दो छह माइनस पांच प्लस आया, अगर प्लस आया मतलब टैंक फाइनली भरेगा। तो जब भी ऐसा कॉन्सेप्ट हो कि एक साथ सारा आ जाए अलग अलग टाइमिंग पे, तो जो सबसे लास्ट में शुरू हुआ उससे पहले का देखो कितना काम हो चुका है। चार के आने से पहले देखो एक स्टोरी से बताता हूं, एक स्टोरी आप इस तरीके से समझो, जैसे मान लो ए और बी भाई थे, उनका सपना था कि चालीस लाख रुपया हम इकट्ठा करें और अपना एक घर खरीदें। तो ए की नौकरी लगी वह दो लाख रुपया पर ईयर कमाता है, बी की नौकरी लगी दो साल एक साल बाद वो चार लाख रुपया कमाने लगा, लेकिन उसने गलती की कि एक शादी कर ली और सी जो आई उसकी वाइफ वो पांच लाख रुपया खर्च करती है। तो यह दोनों भाई मिलकर छह कमाता और बीबी खर्च करती है पांच लाख, मतलब फिर भी एक लाख रुपया बचत है। लेकिन शादी से पहले तो खर्च नहीं करता था ना, तो वह कितना पैसा बैंक बैलेंस करके रखा था। यह एक में इसकी जॉब लगी थी और दो हज़ार चार की बात हो रही है, मतलब तीन साल में इसने दो तिया छह, मतलब छह यूनिट जमा करके रखा था। इसकी दो में जॉब लगी, इसकी शादी चार में हुई है ना, तो मतलब क्या हुआ, दो साल में कितना कमा के रखा है, आठ, मतलब आठ से चौदह वर्क तो कर चुका है चालीस में, चालीस में चौदह वर्क हो चुका है, छब्बीस काम बचा हुआ है। अब ये छब्बीस काम कि में कितना टाइम लगेगा, क्योंकि अब तो छब्बीस लाख जमा करना है, अब छब्बीस लाख जमा करना है और पता चल रहा है दोनों भाई कमाने, बीबी खर्च करिए, मिला के एक ही लाख बचा पा रहे हैं, मतलब और छब्बीस घंटे साल लगेंगे, मतलब आगे छब्बीस आवर्स। कब के बाद, चार बजे के बाद। तो अगर यह फोर पी एम था तो फोर पी एम में छब्बीस घंटे ऐड कर दीजिए, तो ये क्या आया, फोर पी एम, फोर पी एम में छब्बीस घंटे ऐड कीजिए तो ये क्या आ गया, फोर पी एम में चौबीस घंटे ऐड कीजिएगा प्लस दो घंटे ऐड कीजिएगा, तो चौबीस घंटे ऐड कीजिए तो ये नेक्स्ट डे आ गया, तो नेक्स्ट डे चार बजे के बाद फिर दो घंटे छह पी एम, तो six P M but next day, क्या हुआ, नेक्स्ट डे। अब क्लियर हो गया, प्लीज अब मत बोलना कि नहीं समझ में आया, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलिए शुरुआत करें, तो चार बजे का, चार से शुरुआत किया ना, चार बजे के बाद लग गया, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा रहा हूं, देखना ध्यान से जरा, देखिए ध्यान से जरा देखिएगा। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, अब इसको बना दो पंद्रह घंटे, क्या बना दो पंद्रह घंटे, और इसको बना दो अपने पास छह घंटे। अब सेम क्वेश्चन है, यहां पांच कर दो, आपको बताना है at what time tank will be totally full और fill, at what time tank will be totally full और फिल। सर हमसे होमवर्क का क्वेश्चन हुआ ही नहीं, आप यहाँ पे इजी क्वेश्चन डिस्कस करके होमवर्क हार्ड दे देते हो। अच्छा ठीक है, होमवर्क वाला क्वेश्चन बता दूंगा, कोई बात नहीं है, मतलब चीटिंग कर लिया मैंने ना, बताऊंगा होमवर्क का क्वेश्चन बताऊंगा। होमवर्क वाला क्वेश्चन जो है ना, जिस दिन कल परसों लेके आऊंगा पीवाईपी सैटरडे को, तो उसमें डिस्कस करूंगा निश्चित, ठीक है। चलिए बताइए जरा फास्ट इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए तो।
बताइए जरा फास्ट। ज्यादातर नहीं बनते, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं, मैं बताऊंगा, कोई बात नहीं है। बताइए जरा फास्ट। यह एक बजे one P M, two P M, five P M है, यह बीस घंटे में भरता है या पंद्रह घंटे में भरता है और यह एम्प्टी करता है छह घंटे में। बताइए आंसर क्या आएगा, कितने बजे टैंक या तो भरेगा या तो खाली होगा। देखो क्या होता है कॉन्सेप्ट समझना जरा। एलसीएम ले लिया बीस पंद्रह छह का, तो एलसीएम क्या हो गया इसका, आप इसका एलसीएम देखोगे साठ आ गया, मतलब टैंक की कैपेसिटी आ गई टोटल साठ। या एक घंटे में कितना काम तीन, या एक घंटे में कितना काम चार, और एक घंटे में कितना काम माइनस दस। क्या हो गया माइनस दस। मतलब अब फाइनली क्या हो रहा है, टैंक भरेगा या खाली होगा? टैंक फाइनली खाली होगा। क्यों? क्योंकि यहां देखो तीनों मिला के माइनस तीन आ गया। तो अब यह तो पता चल गया कि टैंक फाइनली क्या होगा, खाली होगा। अब मैंने क्या बोला था, पांच बजे से पहले देखो कितना काम हो चुका है। तो पांच बजे से पहले मतलब एक बजे शुरू हुआ था, चार घंटे में चार तिया बारह काम, चार घंटे पहले हुआ था। यह कितने तीन घंटे पहले, तो यह भी बारह काम, मतलब चौबीस काम हो चुका है। क्या हुआ, चौबीस काम हो चुका है। तो बच्चे क्या हुआ कि पहले टैंक खाली था बिल्कुल, अब पांच बज चुके हैं, इसका टोटल यूनिट सिक्सटी यूनिट है, इसमें से चौबीस यूनिट टैंक भर गया है, टैंक भर गया चौबीस यूनिट। अब क्या हुआ, सी आ गया और सी अब खाली करना शुरू किया। अब सी खाली कर रहा है दस यूनिट और यह दोनों मिलकर भर रहा है सात यूनिट, मतलब एक कंफर्म है कि भरेगा तो टैंक नहीं और खाली होगा तीन यूनिट हर घंटे। तो तीन यूनिट जो खाली होगा कौन सा पार्ट खाली होगा, जो पहले से भरा था, अब आगे भरना तो दूर, साठ यूनिट है, अब बचा हुआ काम यहाँ साठ माइनस चौबीस नहीं करेंगे, बचा हुआ काम यहाँ साठ माइनस चौबीस डिवाइड बाय तीन नहीं करेंगे, साठ माइनस चौबीस तो तब करते हैं जब आगे और भरना होता, अब तो भर तो रहा नहीं है, जो पहले से भरा हुआ था वो अभी खाली हो जाएगा। तो पहले से कितना यूनिट भरा हुआ था, चौबीस यूनिट, अब हर घंटे कितना खाली हो रहा है तीन, तो चौबीस बटे तीन मतलब आठ घंटे में और खाली हो जाएगा। तो कब के बाद, फाइव पी एम के बाद आठ घंटे और जोड़ दो, तो आठ घंटे जोड़ा मतलब तेरह, मतलब एक, तो वन ए एम, वन ए एम पे टैंक क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा। वन ए एम पे टैंक क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा, एम्प्टी हो जाएगा। यह समझ में आया? बताओ कोई दिक्कत, किसी को कोई प्रॉब्लम समझ में आ गया, किसी को दिक्कत? इसको अगर प्रैक्टिकली सोचो तो मतलब क्या हुआ कि ए की शादी वो तीन लाख कमाता है, बी की शादी, बी मतलब ए की जॉब लगी वो तीन लाख कमाता है, बी का जॉब लगा वो चार लाख कमाता है, ए की शादी सी से हो गई वो दस लाख खर्च करती है। मतलब अब एक भाई कमा रहा है तीन लाख, एक भाई कमा रहा है चार लाख, लेकिन बड़े भाई की बीवी आ गई वो दस लाख खर्च करती है, मतलब दोनों भाई मिलके सात लाख कमा रहा है और उसकी वाइफ जो है वो 10 लाख खर्च करती है, मतलब 3 लाख रुपया और कर्ज लेना पड़ रहा है। तो 3 लाख रुपया हर महीने और कर्ज लेना पड़ रहा है, तो कब तक वो कर्ज लेके करेगा? जब तक कि बैंक में बैलेंस जो जमा था, तो बैंक बैलेंस कितना जमा था पहले से? 24, तो 24 जमा था, हर महीने वो बैंक से 3-3 लाख रुपया निकाल के 8 महीने बाद क्या हुआ? खाली, उसकी बीवी भाग गई। 8 महीने बाद अब वो कहां से पूर्ति कर पाएगा? 8 महीने बाद उसका बैंक बैलेंस भी खत्म, जीरो एम्प्टी हो गया। अब वह दोनों मिलके भी 7 कमाता, बीवी खर्च करती है 10, तो वाइफ उसके पास टिकेगी नहीं। तो 8 घंटे बाद कर सकते हो टैंक खाली हो जाएगा। यही था नॉर्मल कॉन्सेप्ट। क्लियर है, कोई डाउट नहीं, समझ में आ गया क्वेश्चन से? ठीक है, चलिए, कहीं कोई प्रॉब्लम? यस सर, क्लियर है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यह हो गया। अब अपने पास हम क्वेश्चंस की ओर डायरेक्ट चलता हूं मैं, ठीक है। मैंने आपको बेसिक थ्योरी आपको समझा दिया, क्वेश्चंस की ओर चलता हूं मैं। आज क्वेश्चंस अच्छे अच्छे हैं थोड़े से। हम्म, ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। क्वेश्चन देखो और आंसर करो जल्दी से फास्ट। बताइए सर इसमें साठ चौबीस क्यों नहीं होगा? आयुष्मान आप ये बताइए कि टैंक की कैपेसिटी 60 यूनिट थी, टैंक भरेगा तभी ना, 60 में से 24 भर दिया तो जो बचा उसको भरेगा आगे। अब टैंक भर नहीं रहा है, अब टैंक खाली हो रहा है, जो खाली होगा वही पार्ट ना, जो आप भरे, जो आप भरे वही खाली करोगे ना, क्योंकि अब टैंक खाली हो रहा है तो 24 यूनिट भरे थे, अब उसी को खाली कर देंगे क्योंकि टैंक आगे भर ही नहीं पा रहा है। अब बताइए इसका आंसर क्या आएगा जल्दी से जरा फास्ट। प्रदीप क्या नहीं समझ में आया? अरे इमोशनल मत हो राहुल, मैं तो बस जस्ट एक मतलब क्या कह सकते हो उसको लाइटली कॉमेडी कर रहा था, आप इसको इमोशनल मत ले लो। वाइफ को बदनाम नहीं हो रहा है यार, कौन वाइफ को बदनाम कर सकता है, घर की लक्ष्मी होती है। चलो ये तो मैं मजाक कर रहा था। क्वेश्चन दिख तो रहा है आराम से, अच्छा तो ठीक है। इसका देखो आंसर भी करने लोग 40-60 बता रहे हैं। देखो क्या दिया है, ए बी सी क्रमशः 12 घंटे में भर सकता है, A B C together can fill A plus B plus C यह मिलकर भर सकता है 12 घंटे में। All the three pipes are open together for 4 hours and C is closed. A and B together take 10 hours to fill the remaining part of the cistern. C alone will fill the two third of the cistern. Simple सा क्वेश्चन दिया है कि A B C मिलकर इसको 12 घंटे में भर सकते हैं, तो नॉर्मल सा दिया है कि A plus B plus C मिलकर इसको 12 घंटे में भर सकते हैं। अब आगे दिया गया कि तीनों Pipe को खोल दिया गया 4 घंटे के लिए, तो बच्चे तीनों Pipe को खोल दिया 4 घंटे के लिए, मतलब 12 घंटे में भर सकते हैं, 4 घंटे का काम हो गया, तो कितने घंटे का काम बचा हुआ है? 8 घंटे का काम बचा हुआ है। A plus B plus C के 8 घंटे का काम बचा हुआ है।
अब इस आठ घंटे को कौन करता है कि सी को बंद कर दिया गया, ठीक है। अब ए और बी मिलकर इसको दस घंटे में भर देते हैं, ए प्लस बी मिलकर इसको दस घंटे में भर देते हैं, ए और बी मिलकर इसको दस घंटे में भर देते हैं। तो पूछा कि सी अकेले दो बटे तीन भाग कितने देर में भरेगा, तो सी की एफिशिएंसी निकाल सकते हो। देखो टू फोर जा टू फाइव जा, तो यहां से क्या आ गया अपने पास, यहां से अपने पास आ गया कि फोर सी इक्वल टू क्या, ए प्लस बी, मतलब कह सकते हो कि A plus B is to C की एफिशिएंसी आ गई क्या, फोर इज टू वन। क्या आ गया, फोर इज टू वन। तो अपने पास आ गया A plus B is to C की एफिशिएंसी फोर इज टू वन। अब बोल रहा है क्वेश्चन में नॉर्मल सा क्या, नॉर्मल में क्या दिख रहा है, इसमें क्या आ गया कि A plus B is to C का ratio four is to one, efficiency का रेशियो आ गया। समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब यहां से क्या पूछ रहा है कि सी पूरा टू थर्ड कितनी देर में भरेगा, तो बच्चे अब क्या सिंपल से लगा दो टाइम एंड वर्क वाला कॉन्सेप्ट, ए प्लस बी मिलकर पूरा बारह घंटे में भरता है, A plus B plus C मिलकर बारह घंटे में करता है, तो सी अकेले कितनी देर में भरेगा, कितने टाइमिंग में भरेगा, अगर उसकी इफिशियंसी क्या है, उसका कितना काम भरना है, टू थर्ड, मतलब टू बाय थर्ड पार्ट। अब देखो A plus B plus C कितना है, पांच इंटू बारह साठ, सी की इफिशियंसी क्या है, one into T into two by three, तो दो से कट गया छः, तो टी की वैल्यू क्या आ गई, छः पचे तीस दिया नब्बे, तो ninety is the right option. कुछ गलत कर दिया क्या, पाँच बारह, तो ये क्या हुआ अपने पास, बारह, हाँ पाँच इंटू बारह साठ, दो से कट गया छः, तीस दिया नब्बे, नब्बे आ गया आंसर। एक बार फिर से देखो ये क्या था, कहीं मिस्टेक है क्या, मैं समझा, एक बार फिर से देखो कि ए बी सी किसी टैंक को बारह घंटे में भर सकता है, A plus B plus C इसको बारह घंटे में भर सकता है। अब क्या दिया कि चार घंटे तक भर दिया, क्या दिया, चार घंटों के लिए खोला जाता है तीनों Pipe को, मतलब चार घंटे का काम हो चुका है, तो आठ घंटे का काम बचा हुआ है। अब आठ घंटे का काम बचा हुआ है, फिर सी को बंद कर दिया गया और ए प्लस बी मिलकर, ए प्लस बी मिलकर बचा हुआ भाग दस घंटे में कर देता है, तो टू फाइव जा टू फोर जा, तो यहां से क्या आ गया कि देखो आप ध्यान से, यहां क्या आ गया फोर सी इक्वल टू क्या आ गया, फोर सी इक्वल टू क्या, A plus B, four C equal to क्या, ए प्लस बी। तो यहां से क्या आ गया, ए प्लस बी, कैसे आ गया देखो ना, यहां फाइव ए प्लस बी था, यहां फोर ए प्लस बी था, तो उधर से गया तो क्या हुआ, सिर्फ ए प्लस बी बचा, यहां क्या हुआ फोर सी, तो A plus B is to C का रेशियो जो है वह क्या आ गया, फोर इज टू वन आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब पूरा काम का दिया हुआ है कि सी अकेले टैंक का दो तिहाई भाग कितनी देर में भरेगा, तो पहले पूरा निकाल दो, तो A plus B plus C कितनी देर में, पूरा बारह घंटे में पूरा काम कर सकता है, तो सी अकेले कितनी देर में कर सकता है, तो इसकी इफिशियंसी क्या होगी, पांच इंटू बारह इक्वल टू सी की इफिशियंसी क्या है, वन इंटू टी, मतलब टी इक्वल टू साठ आ गया, साठ घंटे में पूरा काम कर सकता है, तो साठ घंटे में पूरा काम, तो दो थर्ड काम क्या हुआ, सात इंटू टू बाय थर्ड, तीन से कट गया ये बीस दूनी चालीस इज द राइट आंसर, तो चालीस इसका सही आंसर है।
हाँ एलसीएम लेके भी आप कर सकते हो इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को 40 इज द राइट आंसर, बिल्कुल सही है, 40 इज द राइट आंसर। एलसीएम लेके भी कर सकते हो क्वेश्चंस को। देखो अब मैं आपको समझाता हूं इसको दूसरे तरीके से कैसे सॉल्व करेंगे। अब मैं आपको समझाता हूं कि इसको दूसरे तरीके से कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब ये क्लियर है मेथड। अब दूसरा तरीका देखो, ठीक है, अब दूसरा तरीका देखो, देखो मैं मिटा रहा हूं, ठीक है। अब दूसरा तरीका बच्चे अगर आप इसको देखते हो, अब इसको देखो स्टूडेंट मेथड, ये तो टीचर मेथड था, अगर इसको पूरा समझते हो तो A plus B plus C बारह घंटे में काम करता है। A plus B plus C जो है वो बारह घंटे में काम करता है, ठीक है, पूरा काम मान लो बारह है। और A plus B plus C ने चार घंटे काम किया, चार घंटे काम किया मतलब चार बटे बारह, वन थर्ड काम कर दिया। A plus B plus C ने वन थर्ड काम कर दिया, ठीक है। अब क्या दिया इसमें कि A plus B plus C two third काम दस घंटे में करता है। A प्लस बी जो है वह टू थर्ड काम, टू थर्ड काम दस घंटे में करता है ए प्लस बी। तो पूरा काम कितना होगा, दस घंटे में टू थर्ड काम करता है, दस घंटे में क्या करता है, टू थर्ड काम करता है, समझ रहे हो। तो पूरा काम क्या हो जाएगा, पंद्रह घंटे में करेगा, पूरा काम पंद्रह घंटे में करेगा। तो पूरा काम ए प्लस बी जो है वो पंद्रह घंटे में कर लेगा, सिर्फ अगर ए प्लस बी को करवाना है। अब क्वेश्चन में क्या दिया था कि तीनों मिलकर, तीनों मिलकर चार घंटे में वन थर्ड काम करते हैं। तो अब आप देखो कि ए प्लस बी का चार घंटे का काम क्या हो गया, चार बटे पंद्रह, चार बटे पंद्रह। तो चार बटे पंद्रह क्या हो गया काम, तो वन थर्ड में से चार बटे पंद्रह माइनस कर दिए, यानी इंटू पांच, तो वन बाय पंद्रह काम सी का हुआ। तो वन बाय पंद्रह काम सी ने किया चार घंटे में, तो पूरा एक काम कितने, सही तो है, आई थिंक इससे ज्यादा कंफ्यूजिंग है, छोड़ दो, क्लियर हो जाएगा। चालीस आ गया ना, नहीं तो इससे ज्यादा ज्यादा कैलकुलेटिव है यह, यह मेथड मेरे ख्याल से ज्यादा कैलकुलेटिव है। आराम से दूसरा क्वेश्चन करो, ठीक है। चलिए दूसरा की ओर चलते हैं। दूसरा मेथड से करो, ये मेथड ज्यादा आसान मेरे ख्याल से, वो पिछला ही ज्यादा आसान था। इसको इस तरीके से बनाओगे तो ज्यादा कैलकुलेटिव होगा, तो इससे है बेटर इसी तरीके से कर लो। चलो यह बताओ, बनाओ यह क्वेश्चन। यह एलसीएम से चालीस बटे तीन नहीं आएगा बच्चे, आंसर वही चालीस ही आएगा। Forty is the right option, चालीस आएगा, बिल्कुल सही है। बताइए इसको जल्दी, इसको बताओ, इसको जल्दी से आंसर क्या आएगा। देखो ये नॉर्मल सा क्वेश्चन है। Sir please let me, let में से बता दीजिए।
बताइए। एलसीएम से भी बन जाएगा बच्चे, इस पर बना लो ना एलसीएम से, जब तक इसको बनाओ मैं बता दूंगा एलसीएम से बनाना था। अगर A plus B plus C अकेले बारह घंटे में काम करता है, पूरा काम बारह है, पूरा काम बारह है, चार घंटे में चार काम हो चुका है, चार काम हो चुका है, बाकी के दस काम यहाँ A plus B plus C कर रहा है, चार काम, और चार घंटे काम हो चुका है, यहाँ आठ घंटे काम बचा हुआ है ना, पता नहीं क्या था यार, बारह चार घंटे, उसके बाद यहां सी। अरे बच्चे वो एलसीएम से नहीं बनेगा, वो गलत बता रहे हो आप लोग एलसीएम से, एलसीएम तो ऐसे नहीं बनेगा, आप लोग पता नहीं सबका एलसीएम पूरा काम कंप्लीट थोड़ा होता है। उसमें आदित्य शर्मा, उसमें आप जो यह ले रहे हो ना, एक सेकंड में थोड़ा सा कुछ बच्चों का क्लियर कर देता हूं एक बार। आप जो यह ले रहे हो कि A plus B plus C का बारह और यहां आप लिख रहे हो what ever जो भी कि A plus B plus equal to दस, तो यह एलसीएम नहीं ले सकते क्योंकि ए प्लस बी पूरा काम नहीं करता है, यह A plus B plus C बारह काम करता है, तो यहां एलसीएम ऐसे नहीं ले सकते, एलसीएम सिर्फ एक का ले सकते हो कि A plus B plus C पूरा बारह काम करता है, पूरा बारह का बारह काम करता है, मतलब यह बारह हो गया। यह चार काम हो चुका है, मतलब वन थर्ड काम हो चुका है, चार घंटे का काम हो गया, मतलब वन थर्ड काम हो गया, ये टू थर्ड काम बचा। अब टू थर्ड काम ए प्लस बी करता है बीस घंटे में। देखो अगर क्लियर नहीं होता तो मैं बताता, टू थर्ड काम ए करता है कितने घंटे में, यहां दिया हुआ है दस घंटे में टू थर्ड काम, तो पूरा काम ए प्लस बी कितनी देर में करेगा, तीस बटे मतलब पंद्रह घंटे में, तो ए प्लस बी पूरा काम करेगा पंद्रह घंटे में, तो तीन चार घंटे में कितना काम किया होगा ए प्लस बी ने, चार बटे पंद्रह काम किया होगा ए प्लस बी ने, और पूरा काम हुआ वन थर्ड, तो वन थर्ड में चार बटे पंद्रह घटा दो तो सी का काम आ जाएगा। वन थर्ड में चार बटे पंद्रह घटाओ, पांच से मल्टीप्लाई कर दिए, तो ये क्या हो गया अपने पास, वन बटे पंद्रह काम किसने किया, सी ने, वन बटे पंद्रह काम सी ने किया, तो वन बटे पंद्रह काम सी ने किया कितने घंटे में, चार घंटे में, तो एक काम कितने देर में करेगा, साठ घंटे में, तो सी पूरा काम करेगा साठ घंटे में। अब टू थर्ड काम करवाना, साठ का टू थर्ड करो, चालीस आ गया आंसर। तो ये ज्यादा लेंदी नहीं है, क्यों इस चक्कर में फंस रहे हो? मुझे लगा शुरुआत में कि ज्यादा आसान है, लेकिन ये ज्यादा लेंदी, इसीलिए मैंने उसको स्किप कर दिया कि बेटर वही मेथड था। ठीक है, इसको बाद में देख लेना, वीडियो को आराम से पॉज करके समझ में आ जाए कि मैं क्या बताने की कोशिश किया था, थोड़ा सा फास्ट बता दिया। बताइए इसका आंसर क्या आएगा। अब देखो तीन pipe A B C fill कर सकता है बारह अठारह चौबीस मिनट में। All the pipes are open together for seven minute, ठीक है। What will be the volume of water that overflow as the percentage of total volume of question. Question में दिया हुआ है क्या कि ए बी सी बारह अठारह और चौबीस, एलसीएम क्या आ गया बहत्तर, यह आ गया छः चार तीन, कोई दिक्कत? तीनों मिला के कितना हुआ तेरह। कितनी देर तक भरा यह सात तक, तो तेरह इंटू सात मतलब इक्यानवे आ गया काम, लेकिन काम तो बहत्तर ही होना चाहिए था, तो कितना ओवरफ्लो हो गया।
91 माइनस बहत्तर कितना ओवरफ्लो हो गया, 11 में 2 गया 9, यहाँ क्या बच गया 8 में 7 गया 1, 19 यूनिट बहत्तर क्या हुआ, ओवरफ्लो हो गया। अब यह पूछ रहा है कि what will the volume of water that overflow as the percentage of total volume. तो 19 यूनिट ओवरफ्लो, टोटल वॉल्यूम कितना है 72, तो अपॉन क्या हुआ 72 इंटू 100, तो 4 से कट गया 25, 4 से कट गया 18, तो ये क्या हुआ 19 इंटू पच्चीस बटे अट्ठारह। तो नीचे देखो 18 में एक ही है, या तो ये 26 वाला है और या तो ये 26 पे पाँच बटे अट्ठारह, तो नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस आना चाहिए, आठ ससी छप्पन, छः सात नहीं होगा, आठ छः अड़तालीस, देखो नौ पचे पैंतालीस लास्ट में 5 आना चाहिए, लास्ट में 5 आना चाहिए, तो किससे करूं कि ये 5 आ जाए, नहीं कुछ दिख रहा है तो एक काम करो ना, ऊपर नीचे 4 से मल्टीप्लाई कर दो। एक काम करो 100 अपॉन यहाँ क्या हो जाएगा, दिस इज द डिवाइड करो, अप्रोक्सीमेट क्या आ जाएगा, अप्रोक्सीमेट करोगे तो यह आ जाएगा अपने पास 18 से कट गया 25% का अराउंड जाएगा, 25% से ज्यादा। अब 25% से ज्यादा क्या आएगा 48 सत्य, यही आएगा ए ऑप्शन। ये समझ में आया ए कैसे हुआ, कैसे मुझे पता चल गया कि ए आएगा। देखो सबसे पहले तो नीचे, नीचे में 18 होना चाहिए, तो अट-, यह दोनों होगा नहीं, यह दोनों है। अब यूनिट डिजिट देखो नौ पचे पैंतालीस मतलब यूनिट डिजिट में 5 आना चाहिए। अब देखो छह अठे अड़तालीस, अड़तालीस सात पैंतालीस मतलब लास्ट में 5 है। इसमें देखो आठ छक अड़तालीस, आठ छक अड़तालीस, अड़तालीस प्लस पाँच तिरपन मतलब लास्ट में 3 आएगा, तो यह नहीं होगा, ये ऑप्शन ए है। या तो 25 से 19 करके 18 से डिवाइड करो, तो 25 इंटू 19 करके 18 से डिवाइड करने से ज्यादा आसान है कि आप यूनिट डिजिट से सॉल्व कर लो, ठीक है। इतना दिमाग लगाएगा, बिल्कुल दिमाग तो लगाना ही होगा ना। डायरेक्ट डिवाइड करोगे पेपर में ना नहीं होता है डिवाइड बच्चे। अभी आप घर पे बैठे हो ना तो आपको लग रहा है कि डायरेक्ट डिवाइड कर लो, लेकिन जब आप पेपर में करोगे ना तो बहुत फ्रस्ट्रेशन सा होने लगता है, बहुत गलतियां हम करते हैं। मैं बार-बार समझा रहा हूं कि जब हम पेपर में करते हैं तो हम प्रेशर में होते हैं और हम बहुत ज्यादा मिस्टेक्स करते हैं। तो बेटर है कि आप जो है इस तरीके से फंडा अपनाओ बच्चे, इतना नहीं है, क्लियर है जो मैं बता रहा हूं, इतना नहीं है कि नौ पचे पैंतालीस दिख रहा है, 5 यूनिट डिजिट है, देखो ना, तो यह दोनों होगा नहीं क्योंकि नीचे 18 होना चाहिए, तो 18 वाला यह दो ऑप्शन है, तो यूनिट डिजिट देखो क्या आठ छह अड़तालीस, अड़तालीस सात, लास्ट में 5 आ रहा है, ये अड़तालीस पांच, ये नहीं आ रहा है 5, मतलब ये ऑप्शन सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की ओर चलता हूं। यह बताओ जरा फास्ट फास्ट जल्दी करो, इसका आंसर क्या आएगा। इतना दिमाग ऋषभ, ऋषभ लगाना होगा, ऋषभ इतना दिमाग आपको लगाना होगा, समझ गए।
चलो बताओ जल्दी से फास्ट आंसर क्या आएगा। Pipe A and B together can fill an empty tank in इतने minute. A takes 3 minute more to B to fill the tank then time in which A alone would fill one third part of the tank. Normal सा है कि ए और बी मिलकर फिल कर सकता है कितनी देर में, 20/3 मिनट में। अब देखो बच्चे कि ए और बी मिलकर इसको 20/3 मिनट में कर सकता है। यदि ए टैंक को भरने में बी से 3 मिनट का अधिक समय लेता है, मतलब ए और बी के समय का अंतर 3 मिनट है। तो देखो बच्चे, इसको पहले बेसिक से बताता हूं फिर इसको डायरेक्ट बताता हूं। दिस इज गुड क्वेश्चन, ये पेपर में कई बार आ चुका है, देखना ध्यान से। ए अकेले भर सकता है मान लो एक्स में, और बी से 3 मिनट अधिक लगता है, मतलब अगर बी को एक्स मान लिया तो ए को होगा एक्स प्लस 3 मिनट। देखो बेसिक समझना, अगर बी को एक्स मिनट लगता होगा तो ए को लगता होगा बी से 3 मिनट ज्यादा, मतलब एक्स प्लस 3। अब दोनों के 1 आवर वर्क क्या हुआ, 1 मिनट वर्क क्या हो गया, 1 by x plus one by x plus three. और ए प्लस बी का 1 आवर वर्क क्या है, ये 20/3 देर में भरता है, तो 1 आवर वर्क क्या है, 1 अपॉन बीस बटे तीन, मतलब तीन बटे बीस। ये लिख सकता हूं, बताओ। यह बी का वन वन मिनट वर्क है, यह ए का 1 मिनट वर्क है, यह ए प्लस बी का 1 मिनट वर्क है। तो आपको अब बताना है कि ए अकेले कितनी देर में भरेगा, 1/3 भाग। तो अगर आप बेसिक से देखो तो बेसिक से क्या है कि आप इसको अब इसे सॉल्व करोगे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाएगा। तो x की वैल्यू, एक तरीका यह है, आप इसको एक तरीका है कि इसको बेसिक से सॉल्व करो, तो ये बेसिक से सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा x plus three plus x upon क्या, x into x plus three equal to तीन बटे बीस। सॉल्व करोगे तो ये क्या आएगा, चालीस एक्स प्लस क्या हुआ साठ इक्वल टू क्या हुआ three x square plus nine x. तो ये आ जाएगा अपने पास क्या, बीस दूनी चालीस एक्स वन, ये आ गया three x square minus thirty one x minus thirty one x minus साठ इक्वल टू जीरो। तो अब यहाँ साठ और तीन एक सौ अस्सी, मतलब क्या हुआ तीन तीन चार पाँच, हमें लाना इकतीस, चार तिया बारह और पंद्रह नहीं, पाँच चौक बीस से साठ, दो और बनाओ तो तीन दूनी छः तीस, ऐसे करोगे तीन तिया नौ दूनी अट्ठारह नहीं, पाँच तिया पंद्रह, तीन दूनी छः दूनी बारह, ऐसे भी नहीं हो रहा, मतलब कुछ ऐसा होगा। इसको क्या करोगे, बहुत लंबी सा दिख रहा है। तो अब इसको एक तो यह मेथड है कि इसको फैक्टराइज करो, दूसरा तरीका यह है कि देखो मैं आपको समझाता हूं कि यह x है या x प्लस तीन है, कंफर्म है कि यह जो होगा वह 20 अगर यहां है तो यह भी 20 का मल्टीपल होगा, यह क्या होगा 20 का मल्टीपल होगा। तो अब यह देखो कि यह टैंक, किसी टैंक को एक तिहाई भाग कितने समय में भर देगा, एक तिहाई भाग, तो पूरा भरने के लिए इसका 3 गुना, इसका 3 गुना, इसका 3 गुना, इसका 3 गुना, पूरा भरने के लिए, मतलब यह 15, या क्या हुआ सोलह पॉइंट पांच, या अट्ठारह, या क्या हुआ तेरह पॉइंट पांच। तो x की वैल्यू क्या आएगी, अब यही देखना है कि x की वैल्यू क्या आएगी। तो x की वैल्यू क्या आएगी ये देखना है। अब x क्या अपने पास a का मतलब x प्लस थ्री की वैल्यू, तो x प्लस थ्री की वैल्यू क्या होगी, अगर मैं इसमें x की वैल्यू पंद्रह पुट कर दूं तो पंद्रह और अट्ठारह एलसीएम। अब x यहां सब चेक, चेक करो कि x की वैल्यू या तो अट्ठारह होगी, x plus three, x plus three अट्ठारह होगी, या सोलह पॉइंट पांच होगा या पंद्रह होगा। अगर यह बारह होगा और यह पंद्रह होगा तो बारह, अगर x की वैल्यू इसमें बारह पुट करते हो और यह क्या पुट कर सकते हो पंद्रह, तो बारह पंद्रह का एलसीएम क्या होता है साठ, तीन का मल्टीपल, तो ये उधर गया तो ये क्या आ गया साठ हुआ। एक बार चेक करो, चेक करके अगर यह साठ होता है तो ये क्या हुआ पांच प्लस ये क्या हुआ अपने पास बारह पच्चीस पांच चार नौ, नौ बटे साठ, तो नौ बटे साठ मतलब तीन बटे बीस सेटिस्फाई कर रहा है, तो x की वैल्यू बारह, तो मतलब b भरता है बारह मिनट में, तो a भरता है क्या पंद्रह मिनट में, तो a पंद्रह मिनट में पूरा भरता है, तो वन थर्ड भाग के लिए कितना टाइम लगेगा सिर्फ पांच मिनट, मतलब डी ऑप्शन। देखो यह हो गया आंसर। देखिए ऑप्शन से ज्यादा आसानी से बना कैसे, किसी को कोई प्रॉब्लम होगा तो बताइए, कहीं कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, बताओ कहीं कोई दिक्कत है तो बताओ बच्चे, क्या आएगा आंसर बताओ, कहीं कोई दिक्कत है तो बताओ। इसलिए साठ बिल्कुल सही था। Three x square plus nine x सही है, बीस दूनी चालीस एक्स, ठीक है। यह समझ में आया सर? थोड़ा सा शॉर्ट ट्रिक से बताइएगा, एक बार मैं फिर से समझा देता हूं। देखो जिनको नहीं समझ में आया एक बार फिर से देखो, देखो अच्छा क्वेश्चन था, देखना ध्यान से, जिनको नहीं समझ में आया एक बार देखो कि a प्लस, अब दूसरा तरीका भी बताऊंगा, a प्लस बी मिलकर इसको, a प्लस बी मिलकर इसको भर सकता है छह अठारह दूनी बीस बटे तीन घंटे में। B जो है वह अगर x में और a क्या हुआ x प्लस थ्री में, तो बेसिक इक्वेशन क्या बोलता है, दोनों का one hour work one by x plus one by x plus three equal to a plus b का वर्क क्या हुआ वन बाय तीन बटे बीस, तो ये क्या हुआ तीन बटे बीस आ गया। अब ये जो होना चाहिए वो इसका मल्टीपल होना चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ एलसीएम वही होगा जो बीस होगा या बीस के मल्टीपल होंगे, मतलब कंफर्म है कि इन दोनों का एलसीएम बीस के मल्टीपल्स होंगे, बीस के क्या होंगे मल्टीपल्स होंगे। अब बच्चे यहाँ अगर ये दिया तो नहीं ये कितनी देर में भर देगा, तो ऑप्शन ज्यादा आसानी से हम ट्रिक कर लेते हैं। यहाँ वन थर्ड भाग दिया हुआ है, मतलब ये one third four five minute four five five minute में भरेगा, तीन गुना क्या हो गया ये तेरह पॉइंट पांच में भरेगा, यह तीन गुना क्या हुआ अट्ठारह मिनट, ये क्या हुआ तीन गुना एक सौ सोलह पॉइंट पांच, और ये क्या हुआ पंद्रह। तो बच्चे क्या हुआ कि यहाँ x और x प्लस थ्री का एलसीएम फ्रैक्शन में तो आएगा नहीं, तो मतलब यह और यह तो पहले काट दो। अब यह 18 और 15 में चेक करते हैं कि x और x प्लस थ्री अट्ठारह पंद्रह का एलसीएम कभी भी, अगर ये 15 ले, अगर ये मैं x के 15 ले लेता हूं तो 15 प्लस तीन अट्ठारह, अट्ठारह पंद्रह का एलसीएम कभी भी 20 का मल्टीपल होगा नहीं। तो लेकिन अगर मैं x प्लस थ्री पंद्रह ले लिया तो, और अगर x प्लस थ्री पंद्रह हो गया, यह 15 हमने ले लिया, मतलब है कि यह 12 होगा। अब 12 15 का एलसीएम हमें पता है क्या होता है 60, और 60 जो होता है वो 20 का मल्टीपल होता है। सेटिस्फाई करके देखा तो ये क्या हुआ 4 5 9, नौ बटे साठ मतलब तीन बटे बीस सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब यह ऑप्शन सही है। तो ऐसे इसको ऑप्शन से उठाते हैं, ऐसे इसको आप ऑप्शन से उठाते हैं। क्लियर है, कोई डाउट नहीं, समझ। और बेसिक जो मैंने आपको बताया था उससे भी बन जाएगा। वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो आया था, आई थिंक क्या थ्री एक्स स्क्वायर माइनस आया था, क्या माइनस आया था इकतीस एक्स प्लस माइनस साठ जो भी आया था, यह भी उससे भी बन जाता। यह टूटता क्या छत्तीस माइनस पांच में टूटता, माइनस छत्तीस प्लस पांच में टूटता, तो यह उससे भी बन जाता। ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से भी ये बन जाता। हाँ, थोड़ा सा हार्ड तो है ये वास्तव में। इसका एक और तरीका है, वह भी सीख लो। इसका एक तरीका क्या है बच्चे कि a प्लस बी मिलकर कोई काम करता है क्या, कितने दिनों में, बीस बटे तीन। क्या हुआ बीस बटे तीन, तो बीस बटे तीन डेज में, तो वर्क क्या होता है डेज, अगर आप डेज इक्वल टू कह सकते हो तो डेज इक्वल टू क्या होता है work upon timing. Days equal to क्या होता है टोटल वर्क अपॉन क्या one hour work, one hour work. ठीक है, यह आ गया बीस। तो अगर आप प्रैक्टिकली सोचो तो ये बीस का तो हो नहीं रहा, इसके क्या करो टोटल वर्क ले लो साठ, इसके मल्टीपल ले लो, इसको तीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। तो अगर ये साठ ले लेता हूं तो ये टोटल वर्क क्या हो गया नौ। अब टोटल वर्क नौ है तो अब क्या हुआ कि एक ऐसा एलिमेंट लो जो दोनों को सेटिस्फाई करता हो। तो फिर हम यहां लेते हैं कि अगर यह बारह वन आवर वर्क, इसका एक ले लो क्या तीन ले लो और एक ले लो अपने पास, मतलब एक बारह ले लो एक पंद्रह ले लो, तो फिर वहां सेटिस्फाई कर, मतलब इस, ये थोड़ा सा ज्यादा क्रिटिकल है, ये मेथड ज्यादा आसान है। फिर यह सोचना पड़ेगा कि यह बारह है पंद्रह है, बारह पंद्रह में करता है तो एक का काम क्या हुआ चार प्लस पांच या चार नौ टूटेगा किसमें चार प्लस पांच में, तो ये क्या हुआ बारह और ये पंद्रह, तो ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये लेकिन ज्यादा लेंदी है मेरे ख्याल से, मतलब ये समझ पाना बहुत टफ है। ये सबसे बेस्ट मेथड है, यह सबसे बेस्ट मेथड है, ठीक है, कि बीस का मल्टीपल्स लेना होता है। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट की ओर चलता हूं। चलिए नेक्स्ट, यह देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यह बताइए जल्दी से फास्ट। दो Pipe ए और बी किसी टैंक को 18 और 24 मिनट में फिल कर सकते हैं, दोनों को एक साथ खोला गया। How much time B should be close so that tank will completely fill in बारह मिनट। तो बहुत इजी सा क्वेश्चन है, हाँ वो पूरा काफी सेटिस्फेक्शन करना होगा, तो बेटर है कि वही जो एलसीएम वाला मैंने बताया था ना कि उसका फैक्टर लेके देखो कि वो 20 का मल्टीपल होना चाहिए, तो 20 का मल्टीपल कभी भी ऑप्शन से एलिमिनेट कर दिया तो ऑप्शन के एलिमिनेशन से ज्यादा आसानी से वो बनता है। अगर बच्चे दो ऑप्शन 20 के मल्टीपल तो, तो आपको बेसिक से जाना पड़ेगा, इसके अलावा कोई उपाय नहीं है। वैसे पेपर में हमेशा ऐसा ही होता है कि ऑप्शन एलिमिनेट करके ही बनाओगे, क्योंकि ये पॉसिबल, फिर तो वो बेसिक हो गया, अगर उसमें कोई ट्रिक ही नहीं लग रहा है, कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं लग रहा है। नहीं तो उतनी देर में तुम बेसिक भी कर लो ना। बताओ इसका आंसर क्या है। देखो ये क्या दिया कि दो Pipe ए और बी फिल कर सकता है 18 और 24 मिनट में, तो ए 18 बी 24, एलसीएम क्या आ गया 72, वन आवर वर्क क्या हो गया 4 और 3। नॉर्मल दिया कि दोनों Pipe को एक साथ खोला गया, कितनी देर बाद बी को बंद कर दिया जाए ताकि टैंक 12 मिनट में भर जाए। तो बच्चे ऐसे क्वेश्चन का सबसे बेस्ट होता है कि बी बंद हो रहा है और 12 मिनट में भर जाए, तो ए ने हमेशा काम किया, तो ए बारह चौक अड़तालीस काम तो ए के द्वारा किया गया है, 12 मिनट में भर जाए, बी बंद हो रहा है, बा-, बारह चौक अड़तालीस काम ए के द्वारा किया गया, तो बच कितना गया, बच गया अपने पास 24 काम हुआ, बी किया होगा तो बी कितना टाइम किया 24/3, मतलब 8 मिनट बाद बी को बंद कर दिया गया, तो 8 minute is the right option. Last option है 8 मिनट ही, ये 8 मिनट है, लास्ट ऑप्शन 8 मिनट है, दिख नहीं रहा होगा, 8 minute is the right option. Normal सा क्वेश्चन था, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, क्लियर है, कोई डाउट नहीं, नॉर्मल सा समझ में आ गया कि ए 18 बी 24 एलसीएम 72, तो बी को बंद किया जा रहा है तो ए हमेशा चालू रहा और फाइनली 12 मिनट में टैंक भर गया, मतलब ए ने 12 मिनट तक काम किया, मतलब ए का काम 48 काम था, जो बच गया वह बी का काम था, तो 72 में से 48 गया, मतलब 24 काम बी के द्वारा किया गया, और बी 1 मिनट में 3 काम करता है, तो 8 मिनट तक बी काम किया। चलिए गुड, यह बताओ जरा फास्ट, ए और बी फिल कर सकता है, एम्प्टी कर सकता है 6 और 8 घंटे में, सी उसको एम्प्टी कर सकता है 10 घंटे में, ठीक है। If all the pipe are open together then tank will be get filled, ये भर सकता है। हाँ, A and B can fill empty tank in 6 and 8, C can empty in 10 hours. तीनों Pipe को एक साथ खोल दिया, कितनी देर में टैंक भर जाएगा, बताओ आंसर क्या आएगा। ये तो बहुत इजी सा क्वेश्चन है, यह बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बताओ इससे इजी क्वेश्चन क्या हो सकता है। ए छह में मैं, मैं बताऊंगा, शर्म की बात है यह, मुझे नहीं बताना चाहिए ये क्वेश्चन। एलसीएम क्या हो गया ये देख लो, 120, यह 20, ये क्या हुआ 15, ये क्या हुआ 12, तो माइनस आएगा, तो ये क्या हुआ 23 हो गया, 35 में 12 गया, 23 काम, तो कितनी देर में भरेगा 120/23। लो ये इजी सा क्वेश्चन था, तो यही तेईस वाला तो एक ही ऑप्शन है ना, लास्ट में बीस होना चाहिए, चार तिया बारह चार, पांच तिया पंद्रह, ये बी ऑप्शन है। ऑप्शन लगा दो, ऑप्शन से ज्यादा ये देखो ना, ये देखो ये टेक्निक यहाँ भी यूज हो रहा है। तुम तेईस से डिवाइड दोगे, बेटर क्या दिख रहा है, जीरो लास्ट में है तो जीरो लास्ट में तीन पचे पंद्रह, पांच बीस, यही जीरो बता रहा है, ये जीरो बताएगा, चार तिया बारह चार सोलह नहीं बता रहा है, मतलब ये ऑप्शन, ये ट्रिक ज्यादा आपको यूजफुल होगा, हर जगह यूजफुल होता है ये। देखो फटाफट सबका आंसर आ गया। ये तो इजी क्वेश्चन था, बउआ वाला क्वेश्चन था। यह बताओ लो, अब वर्ड प्रॉब्लम आ गया जहां आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, यहां आपको हल्का सा दिमाग लगाना है। यस सर आपने सही बताया था, ठीक है। अब बताओ यह आंसर इसका क्या आएगा। आस्क टफ वन सर, बताइए आ गया वो इजी क्वेश्चन, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन क्या दिया है, दे आर सिक्सटीन pipe, सोलह Pipe हैं, they are connected to tank, वो टैंक में लगे हुए हैं। कुछ Pipe उसमें फिल करता है और कुछ Pipe उसमें खाली करता है। कुछ क्या करता है, फिल करता है और कुछ खाली करता है। Each of fill pipe in twelve hour, भरने वाला प्रत्येक Pipe उसे बारह घंटे में भर सकता है। प्रत्येक Pipe क्या है, प्रत्येक भरने वाला Pipe उस टैंक को बारह घंटे में भर सकता है और प्रत्येक खाली करने वाला Pipe उसे आठ घंटे में खाली कर सकता है। ठीक है, भरने वाला Pipe उसे आठ बारह घंटे में भर सकता है और खाली करने वाला आठ घंटे में खाली कर सकता है। All the pipes are open, खाली करने वाला और भरने वाला सारे Pipe को खोल दिया गया। टैंक जो है can gets filled in twelve hours, बारह घंटे में टैंक भर जाती है। तो पूछा है कितने Pipe उसमें जो है वो फिल करते हैं। तो यह बच्चे यह क्वेश्चन एलिगेशन से भी बनता है और डायरेक्ट भी बनता है। तो बेसिक से देखो तो मान लो बारह घंटे में यह फिल करता है और आठ घंटे में खाली करता है, प्रत्येक Pipe की बात हो रही थी। एलसीएम आ गया चौबीस, यह क्या आ गया दो, यह आ गया माइनस तीन। अब क्या है कि सोलह Pipe है तो मान लो एक्स Pipe फिल करता है और सोलह माइनस एक्स जो है वो खाली करता है। अब क्या है, टैंक भरता है बारह घंटे में, टोटल काम चौबीस है, तो चौबीस बटे बारह मतलब एक घंटे का काम दो है। चौबीस काम है और बारह घंटे में टैंक भर रहा है, मतलब एक घंटे में दो काम हुआ। अब यह दोनों मिलकर तो एक घंटे में काम किया तो दो की वैल्यू क्या आ गई, टू एक्स माइनस अड़तालीस प्लस थ्री एक्स। तो यहाँ क्या आ गया, फाइव एक्स की वैल्यू पचास, तो एक्स की वैल्यू दस। तो भरने वाला Pipe दस है और खाली करने वाला छह है, तो भरने वाला Pipe दस है, तो दस इज द राइट ऑप्शन. जो बच्चे ग्यारह बता रहे थे वो गलत है, एलिगेशन से ग्यारह नहीं आएगा, एलिगेशन से भी दस ही आएगा, बारह भी नहीं आएगा, दस आएगा राइट आंसर, एलिगेशन से भी दस आएगा। तो मेरे ख्याल से ऐसे क्वेश्चन में बेसिक ज्यादा सही है, एलिगेशन नाम मात्र का है कि चलो एलिगेशन से थोड़ा सा क्या करते हो आप, शो ऑफ कर सकते हो कि हम एलिगेशन से बनाए। बेसिकली एलिगेशन से मतलब ऐसा नहीं कि एलिगेशन आसान है ये, इसमें मतलब दोनों में सेम ही टाइम लगेगा।
दोनों में टाइमिंग सेम ही लगेगा। और कभी-कभी एलिगेशन में कंफ्यूजन हो जाता है बच्चों को, तो वो कंफ्यूजन मैं बताऊंगा एलिगेशन में प्योर एलिगेशन वाले क्वेश्चंस कौन से हैं, ठीक है, क्लियर है, कोई डाउट नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलता हूं। बच्चे इसमें सिंपल सा नहीं था, सिंपल सा देखा, भरने वाला Pipe 12 घंटे में भर सकता है और खाली करने वाला 8 घंटे में खाली कर सकता है। एलसीएम आ गया 24, तो एक घंटे का काम 2, एक घंटे का माइनस तीन। अब भरने वाले Pipe मान लो एक्स हैं, तो ये एक घंटे में टू एक्स काम करेगा। खाली करने वाले Pipe क्या हो जाएंगे, सोलह माइनस एक्स, तो तीन इंटू सोलह माइनस एक्स, ये हर घंटे कितना खाली होगा। अब दोनों मिलकर कितना काम करेगा, टू एक्स माइनस अड़तालीस प्लस थ्री एक्स, यह एक घंटे का काम है दोनों मिला के। अब टैंक भरता है पूरा 12 घंटे में, पूरा काम है 24, तो एक घंटे का काम क्या हुआ, 2 यूनिट, तो 2 यूनिट इसके बराबर आ गया, तो एक्स की वैल्यू 10 आ गई। नॉर्मल सा था, इजी सा। यह बताइए, मेरे ख्याल से सर सेम क्वेश्चन है या कुछ चेंज है, देख लो एक बार, कुछ तो चेंज होगा। इफिशियंसी से निकालने की कोई जरूरत नहीं है यार। रेस देखो, मैं बताता हूं कि क्वेश्चन को बनाने के एक तरीके नहीं होते हैं। मेरा ना, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल और देता हूं। मेरे एक प्रोफेसर थे मिस्टर परवेज आलम, फिजिक्स के, आईआईटी कॉलेज में। तो उनका एक ना बहुत अच्छी सी थ्योरी मुझे बहुत अच्छी लगती थी। वो बोलते थे ना कि किसी टीचर को अगर चेक करना है, और पता नहीं मेरे अंदर बहुत बुरी सी आदत थी, मैं हमेशा टीचर को ही चेक करते रहता था। मतलब मुझे क्या था ना कि मैं मेहनत इसलिए सिर्फ करता था ज़्यादा, मतलब कॉलेज में भी, स्कूल में भी, कंपटीशन की जब आईआईटी की तैयारी करता था तब भी, कि मतलब मेरा टारगेट था टीचर को फंसाना। मतलब ऐसी, मतलब कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, मैं भी देखता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं अकेला ऐसा सिंगल पीस हूँ, यहाँ भी बहुत सारे में पेड कोर्स में भी एक दो बच्चे होते हैं जो उनका टारगेट होता है कि मुझे फंसाना। तो वह क्या होता है कि वो टारगेट लेके आते हैं, सर ये ये चीज पढ़ा रहे हैं उससे पहले मैं पढ़ लूँ, और पढ़ के उसका जो सर बोले उससे पहले पहले बोलते हैं ये सर ऐसे होगा, ये ऐसे होगा, ये चीज ऐसे होगी, यह चीजें थी थ्योरी। तो वो बोलते थे ना कि वो मुझे मतलब दो बार चार बार मैंने उनसे कुछ से कुछ पूछा था टेक्निकल चीजें, तो उन्होंने बता दिया था मुझे, और वो समझ भी गए थे कि ये मुझे ना चेक करने की कोशिश करता है हमेशा। तो एक दिन मुझे बैठा के बोलते हैं कि तुम्हें पता ना किसी टीचर को अगर चेक करना है तो एक काम करो, उतना ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। तो मैं शर्मा गया, हमने नहीं सर ऐसी बात नहीं, बोला नहीं नहीं I know ऐसी बात क्या है, लेकिन मैं तुम्हें एक जस्ट एग्जांपल दे रहा हूँ, एक तुम्हें सजेशन दे रहा हूँ कि तुम जो इतनी मेहनत करते हो, आउट ऑफ सिलेबस जाके चीजें पढ़ते हो, फिर वो पूछते हो टीचर से, चेक करते हो, इससे बेटर है कि किसी टीचर को चेक करना तो एक काम करो, एक सवाल उससे पूछो, उसने बता दिया this is good, 15-20 दिन बाद फिर वही सेम सवाल उससे पूछ लो, अगर उसने सेम मेथड से उस चीज को बता दिया, it means कि सोचो वो रट के बैठा हुआ है, क्योंकि 15-20 दिन बाद दिमाग में कुछ और चीजें आएंगी तो कुछ और तरीका डेवलप हो जाएगा। तो अगर उसने उसी चीज को सेम तरीके से डिफाइन कर दिया, मतलब देखो ये हिस्ट्री तो है नहीं, क्योंकि ये साइंस है, मतलब फिजिक्स और maths की बात होती थी तो ये साइंस है, और साइंस रोज अपडेट होता है, रोज नई चीजें वो बनती हैं। तो अगर आपको उसी मेथड से उसको बना दिया, मतलब उसने रट के बैठा है, तो और अगर उसने नई कुछ चीजें बताई मतलब समझ लो कि उसका कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो इतना बोला कि ये सिंपल सी लॉजिक है, इसके लिए तुम्हें इतना आउट ऑफ सिलेबस जाके पढ़ने की क्या जरूरत है। तो मैं बिल्कुल एकदम पानी पानी हो गया, शर्मा गया, और मैं जिंदगी में दोबारा उनसे कभी कुछ नहीं पूछा। मैं समझ में आ गया नहीं भाई ये बहुत पहुंचे हुए हैं, ठीक है। <coughs> क्या है Ashish sir, can you watch it for banking exam? बिल्कुल बिल्कुल, बैंकिंग में भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं बच्चे, तो अर्थमेटिक तो दोनों और बैंकिंग एसएससी में सेम है। मैं बिल्कुल लेवल यही लेके चलता हूं कि कोई भी एग्जाम हो क्लियर हो जाएगा। बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। टैंक इज कनेक्टेड 15 pipe, some are inlet and some are outlet. Inlet मतलब भर रहा है, आउटलेट मतलब खाली कर रहा है। इनलेट Pipe 8 घंटे में भर सकता है, जबकि आउटलेट इसे by each of that outlet empty the tank. Outlet pipe can empty in 6 hour, ठीक है। ऑल द ओपन टुगेदर, तो सिंपल सा ये है, यह 15 घंटे में क्या है, 8 घंटे में भर सकता है, 6 घंटे में खाली कर सकता है। एलसीएम क्या हो गया 24, यह क्या हो गया 3, यह आ गया अपने पास 4 माइनस 4, यह एक्स और यह एक्स माइनस 15। एक घंटे का काम क्या हुआ, कितने घंटे में भरता है, 6 घंटे में, तो 24/6 मतलब 4 एक घंटे का काम है। अब 4 इक्वल टू जोड़ दो, ये क्या हुआ three x minus four x minus बीस, माइनस पंद्रह है ना, एक्स माइनस पंद्रह, क्या हुआ ये प्लस 60, तो नॉर्मल सा आ गया प्लस 60, तो ये क्या हो गया एक्स की वैल्यू क्या आ गई 56, 56, कुछ गलत कर दिया क्या मैंने, क्या हुआ three x minus four x plus साठ, गॉट इट, क्लियर है। तो टोटल एक आवर का काम कितना हो गया, अब यहां देख लो एक सेकेंड, कितने देर में, 8 घंटे में, जबकि खाली कर सकता है इसे 6 घंटे में, तो 8 से एलसीएम क्या हुआ 24, यह 3, यह माइनस चार। खाली भरने वाला Pipe क्या है एक्स, खाली करने वाला Pipe क्या है 15 माइनस एक्स होगा ना, मैंने एक्स माइनस पंद्रह क्यों कर रहा हूं, देखो यह था ना, देखो यही मिस्टेक होता है कभी कभी। और क्या हुआ टोटल काम 24 है, कितने घंटे में खाली कर भर देता है, खाली करता है, क्या दिया it will take exactly 6 hour for tank for empty, खाली करता है एग्जैक्टली 6 घंटे में, तो 6 घंटे में खाली करता है, तो 1 घंटे का काम क्या हुआ माइनस चार। बच्चे यहाँ प्लस चार नहीं होगा, यह माइनस चार होगा क्योंकि फाइनली टैंक खाली हो रहा है। It will take exactly 6 hour for tank to empty, खाली हो रहा मतलब माइनस चार। अब इन दोनों का वर्क देखो क्या आ गया, ये थ्री एक्स माइनस साठ plus four x, got it. तो सेवन एक्स की वैल्यू आ गई क्या, दिस इज द 56।
तो x इक्वल टू क्या, 8। तो 8 भरने वाला Pipe है और 7 खाली करने वाला Pipe है। तो क्या पूछा है, how many these are inlet pipe, भरने वाला Pipe क्या है, 8, तो 8 इज द राइट ऑप्शन। ठीक है, 15 माइनस एक्स होगा, बिल्कुल सही बोल रहे, 15 माइनस एक्स होगा। क्लियर है। तो 8 भर रहा है Pipe और खाली कर, इनलेट Pipe पूछ रहा है, तो इनलेट मतलब फिल करना, तो फिल करने वाला Pipe 8 है, 7 नहीं, 7 नहीं होगा Pooja, this is the 8, 8 आएगा आंसर, 8 8 8, क्योंकि इनलेट Pipe बोल रहा है, इनलेट। अब देखो इसमें हिंदी में ना पूछ दिया आउटलेट Pipe, तो आउटलेट अगर पूछ दिया है कोई बात नहीं, ट्रांसलेटर में कभी-कभी गलतियां हो जाती है, तो हिंदी के हिसाब से आंसर 7 है और इंग्लिश के हिसाब से आंसर 8 है, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हिंदी में आउटलेट है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए छोड़िए ये सब चीजें, अब यह बनाइए जरा। कभी कभी जैसे अभी हमने गलतियां किया था ना, 15 माइनस एक्स करना था और हमने एक्स माइनस 15 लिख के बैठे थे, this is the common mistake, यह एक तरीके का कॉमन मिस्टेक है और यह इस तरीके से कॉमन मिस्टेक आप पेपर में भी करते हो, समझ गए। इसी चीज के लिए मॉक टेस्ट बना है, इसी चीजों से बचने के लिए क्या बना है, मॉक टेस्ट, कि जितना ज्यादा आप मॉक टेस्ट दोगे तो यह सब मिस्टेक आप क्या करोगे, मॉक टेस्ट में करोगे, तो slowly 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 क्या हो जाएगा, आप यह मिस्टेक्स को अवॉइड करना शुरू करोगे, आपसे कैलकुलेशन में गलतियां नहीं होंगी, आप जो सोच रहे हो वही लिखोगे। इसी को कहते हैं कंसंट्रेशन पावर, आपकी कंसंट्रेशन पावर स्ट्रांग होगी, ये सब चीजों से धीरे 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 क्या होगा, आप बेटर करोगे। ठीक है, चलिए यह बताइए इसका आंसर क्या आएगा, जरा फास्ट कीजिएगा तो। 5 इनलेट Pipe है can fill a tank in same time in which 3 outlet pipe can empty it. 3 inlet pipe, 5 inlet pipe, inlet pipe को ए मान लो, इनलेट Pipe को क्या मान लिया, ए मान लिया, उतने ही समय में करते हैं जितने देर में 3 आउटलेट Pipe, आउटलेट Pipe को बी मान लिया, तो इनलेट और आउटलेट का जो रेशियो आ गया वह क्या आ गया, इनलेट और आउटलेट का रेशियो वह आ गया A by B equal to three is to five, मतलब इनलेट Pipe और आउटलेट Pipe का जो रेशियो आया वह थ्री इज टू फाइव आ गया। अब क्या दिया, 2 inlet pipe and 1 outlet pipe is open, 2 inlet pipe मतलब टू ए और एक outlet pipe B are open for first minute and 5 inlet pipe and 2 outlet pipe for second minute. और फिर क्या हुआ, दूसरा क्वेश्चन क्या दिया है, 5 inlet, 5 inlet and 2 outlet, 2 B, यह सेकेंड मिनट के खोला गया। और क्या दिया, this process continue till completely fill in 30 minute. और यह प्रोसेस क्या किया गया, 30 मिनट तक किया गया, जब तक टैंक फाइनली क्या हो जाए, फिल ना हो जाए। ठीक है, find the time in which 2 outlet pipe can empty the completely fill. देखो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, अब टू ए प्लस बी कितना काम करेगा, तीन दूनी छः, देखो यह प्लस में है तो यह माइनस में है क्योंकि एफिशिएंसी है, क्योंकि खाली करने वाला Pipe है तो ये माइनस में है। ये तीन और माइनस पांच की एफिशिएंसी क्योंकि यह इनलेट Pipe है या आउटलेट Pipe है। बहुत शानदार क्वेश्चन है। ये तीन दूनी छः, छः माइनस पांच मतलब एक काम हो रहा है। इसमें देखो पांच दिया पंद्रह और माइनस पांच दूनी दस, मतलब ये पांच काम हो रहा है। तो दोनों मिला के छह काम, तो दोनों मिला के छह काम हुआ, दो मिनट में छह काम हुआ, तो टू मिनट में छह काम हुआ, छह काम हुआ, टू मिनट में सिक्स वर्क हुआ। तो तीस मिनट में कितना वर्क हुआ होगा, तीस मिनट में मतलब नब्बे वर्क हुआ होगा, मतलब उसकी कैपेसिटी जो आ गई वह नब्बे आ गई, मतलब टोटल वर्क ये जो नब्बे आ गया ये आ गया टोटल वर्क, टोटल वर्क नब्बे है। अब पूछ क्या रहा है, find time in which two outlet pipe, two outlet pipe मतलब क्या हुआ, two A in which two outlet pipe empty the completely filled, तो टू आउटलेट Pipe मतलब टू बी आ गया कितनी देर में, तो टी इक्वल टू क्या आ गया नब्बे अपॉन क्या हुआ दस, मतलब नौ मिनट में, तो नौ minute is the right option. देखिए कितना शानदार क्वेश्चन था। सर मैं पहली बार ये चैप्टर पढ़ रहा हूँ, हार्ड लग रहा है। कोई बात नहीं वर्षा, आप धीरे धीरे, I think ये ना सिक्सटी डेज Master Plan है, मतलब मेंस लेवल की चीज़ें हैं, इसीलिए आपको थोड़ा सा इसमें टफ लग रहा होगा। आप धीरे धीरे बेसिक कॉन्सेप्ट आपका बहुत जरूरी है। बेसिक क्वेश्चन अगर आप करोगे, देखो अब ऐसे क्वेश्चन आप सच बताना दिल पे हाथ धर के कि ऐसे क्वेश्चन कहाँ मिलते हैं आपको। आप कोई भी बुक ए बी सी जितने ये छप्पन सौ, बहत्तर सौ, पचहत्तर सौ, दस हजार पांच सौ वाली बुक है, क्या उसमें ऐसे क्वेश्चन है? मार्केट में कोई भी एक बुक का नाम बता दो जिसमें ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं। आप एक भी बुक बता दो जिसमें ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए बच्चे बहुत मेहनत करना पड़ता है। क्या होता है ये सब ताजे ताजे क्वेश्चंस होते हैं और ये मेरे रटे हुए क्वेश्चंस नहीं है। अब आप ये सोचो अगर ये क्वेश्चन मेरे रटे हुए होते तो मैं तो कभी मिस्टेक करता। मैं जो सिली सिली कभी भी मिस्टेक कर देता हूँ, क्वेश्चंस को एक बार बनाता हूँ फिर दोबारा बनाता हूँ, तो वो रटे हुए क्वेश्चंस अगर मेरे होते तो याद होता, मुझे डेटा तक याद होता फटाफट इसका इतना ये आंसर है। मतलब पहले आंसर में बाद में बता, पहले ऑप्शन बताओ, देखो इसका ये आंसर है, देखो दो सेकंड में कैसे आता है। तो मैं यह नहीं करता हूं क्योंकि मुझे यहां जादू नहीं दिखाना है। और वो बात अलग है कि देखो एक होता है कि आपको वास्तव में पढ़ाने के लिए पढ़ाना, एक होता है खुद को सक्सेस पाने के लिए पढ़ाना। तो मैं खुद को सक्सेस और फेमस करने के लिए नहीं पढ़ाता हूं क्योंकि उसके लिए मुझे तुम्हें जहर पिलाना होगा, और मैं अपने फायदे के लिए दूसरों को जहर पिला दूं इतने बच्चों को, वो ऐसा पैसा लेके मैं ऊपर नहीं जाऊंगा। मेरी अपनी खुद की मानना है कि मैं जहर बेच के जहर आप लोगों को बेच के पैसे कमा के खुद बीएमडब्ल्यू में घूमूं तो ऊपर वाले को मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा। मेरी अमृत ना बिके ना बिके कोई दिक्कत नहीं है, दस ही लोग खरीदेंगे लेकिन वो अमृत होगा। मैं जहर बेच के बीएमडब्ल्यू नहीं लूंगा, इस बात का मैं खुद को फैसला कर चुका हूं। इसीलिए मैं वह सब चीजें नहीं पढ़ाता हूं। मेरा यह मानना है कि वास्तव में वह चीजें पढ़ाना चाहिए बच्चों को कि जो रियलिटी में उसको बेस को धीरे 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 स्ट्रॉन्ग कर दे और उसका सिलेक्शन हो जाए। क्योंकि जो बच्चे सेलेक्ट होते हैं ना, जो उनके आंखों में मेरे लिए रिस्पेक्ट होता है ना, तो वो किसी बीएमडब्ल्यू से कम नहीं होता है। वो वाली फीलिंग जो होती है जब बच्चा सेलेक्ट हो जाता है। अभी एक बच्चे का ना, मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, जसवंत नाम है, मैं उत्तम नगर में वो मुझसे पढ़ा था, के डी एम में जब मैं पढ़ा था, तो कल परसों ना फेसबुक पे मैंने उसे देखा कि आई थिंक पुलिस की वर्दी में था। मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि ना बहुत अजीब सा लड़का था वो, कभी ना सीरियस नहीं होता था क्लास में, कभी उसको बोला इधर, बोला यस सर मैं पढ़ूंगा, पांच दिन सीरियस होता, फिर दो दिन बाद वो कुछ नहीं, फिर मैं उसको देख रहा हूँ दोस्तों के साथ बैठा हुआ है कभी क्लास में, तो मैं उसे कभी कभी मोटिवेट करता था। तो अच्छा हुआ, धीरे धीरे पढ़ते गया पढ़ते पढ़ते गया। अभी वो क्या दिल्ली पुलिस में लगा हुआ था, तो मैंने उसे देखा, बट हमने उसे बधाई देखा, अच्छा है। फिर उसने बोला कि अरे सर आपका नंबर क्या है, फिर उसने नंबर दिया, मैं बात किया, तो मतलब एक अजीब तरीके से बोला कि सर मैं बता नहीं सकता हूँ कि मैं आज खुश हूँ कितना, और बहुत सारी चीजें। तो वह जो एक खुशी मिलती है ना कि एक बच्चा जब सेलेक्ट हो जाता है ना, तो वह खुशी किसी बीएमडब्ल्यू में बैठने से भी ज्यादा लगती है कि नहीं ये दिस इज गुड. तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि मैं जहर बेच के नहीं बीएमडब्ल्यू खरीदना चाहता हूं। तो बच्चों समझो चीजों को कि आपका कॉन्सेप्ट तभी क्लियर होगा जब एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस धीरे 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 करते जाओगे और धीरे धीरे मेहनत करोगे। बहुत से ऐसे बच्चों को मैंने देखा है ना जो सेलेक्ट हुए हैं, जो सरकारी नौकरी पाए हैं और सिर्फ उनकी खुद की काबिलियत पे खुद मेहनत किए हैं। तो खुद पे विश्वास करो, तुम्हारा सिलेक्शन होगा। लेकिन अगर खुद पे विश्वास नहीं है, दूसरों पे विश्वास है, तो सिलेक्शन नहीं होगा। खुद पे विश्वास करना सीखो। क्लियर है ये क्वेश्चन? किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। कंसंट्रेशन पावर कैसे इंक्रीज करें बताऊंगा, कंसंट्रेशन पावर के लिए क्या करना है। एडवांस शुरू करूंगा बच्चे, ये टाइम एंड वर्क के, के बाद टाइम एंड डिस्टेंस होगा, एवरेज हो ही चुका है, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, बस time and work last, time and distance last होगा, उसका एडवांस शुरू हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, चलिए नेक्स्ट की ओर चलता हूं। ठीक है, ठीक है, चलिए यह बनाइए जा नाश को। ये अच्छा क्वेश्चन है, शानदार, मतलब बेहतरीन क्वेश्चन है यह, मतलब अभी तक जितना हमने पढ़ा ना उसमें सबसे बेहतरीन क्वेश्चन है ये। बताइए इसका आंसर क्या आएगा। अरे डर लगने की बात नहीं, मैं हूं ना, धीरे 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 पढ़ते रहो, हो जाएगा सिलेक्शन।
बताइए इसका आंसर कीजिए क्या आएगा। बहुत शानदार क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन में पढ़ता हूं क्या है। एक एम्प्टी क्या है, एक निकास नल जो चौबीस सत्ताईस घंटों में एक बेलना, एक एम्प्टी टैप जो है जो एक सिलेंड्रिकल टैंक को 27 घंटे में खाली कर सकता है। Fitted at five by ninth height of the bottom, ठीक है। अब filling tap which can fill a tank in 18 hour it fitted at the top. Both tap are open together in how many hour the tank will be fill filled. देखो बहुत शानदार क्वेश्चन है, देखिए कितना शानदार क्वेश्चन मैं बताता हूं। इसको इमेजिन, इमेजिन करना होगा। इमेजिन करना क्या होगा कि यह एक बेलनाकार टैंक है, यह एक बेलनाकार टैंक है। अब इसमें क्या है, एक टंकी में एक टैप लगा हुआ है जो फाइव बाय नाइन्थ ऊंचाई पे है। मतलब अगर ये 9 सेंटीमीटर की ऊंचाई ले लो तो इसके फाइव फिफ्थ पार्ट पे यहाँ है, ठीक है, यहाँ यह टैंक लगा हुआ है जिससे ये खाली हो रहा है, ये पानी गिर रहा है। तो मतलब कंफर्म है कि टैंक जो है यहाँ जब पानी का लेवल आएगा तभी पानी गिरना शुरू होगा। अब क्या है कि यहाँ एक टैप है जो यहाँ से पानी फिल कर रहा है, मतलब एकदम बिल्कुल टॉप पे यहाँ से पानी ये फिल कर रहा है। तो यह मान लो Pipe ए है जो फिल करता है, जो बी है जो खाली करता है। तो ए फिल कर सकता है कितनी देर में, ए फिल कर सकता है 18 घंटे में, और बी खाली कर सकता है इसे 27 घंटे में खाली कर सकता है, यही ना, खाली कर सकता है 27 घंटे में। तो एलसीएम क्या हो गया, एलसीएम ले लो, अठारह सत्ताईस या इक्यासी क्या होगा, 9, यह 9 आ गया, आ, ये 9, ये तो 9 तिया 27 बिल्कुल सही है, तीन तिया नौ सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन, ये चौवन आ गया एलसीएम। एलसीएम चौवन आ गया तो यह 3 यूनिट और यह क्या हुआ 2 यूनिट। अब देखो टोटल वॉल्यूम चौवन यूनिट है, टोटल वॉल्यूम क्या है चौवन यूनिट। तो बच्चे इसका जो हमने भाग लिया कि पूरा 9 हमने माना, टोटल जो आपको पता है कि वॉल्यूम डिपेंड करता है 9, तो यह क्या है फिफ्थ पार्ट पे, मतलब ये 5 भाग पे है, ये 4 भाग है, क्योंकि क्या दिया हुआ है फाइव बाय नाइन्थ पे ये यहां है, तो मतलब यहां से पांचवीं ऊंचाई पे यह लगा हुआ है, इधर 4 ऊंचाई। तो अगर वॉल्यूम को मैं बांट दूं इसमें तो क्या हो जाएगा, 9 यूनिट की वैल्यू चौवन, मतलब 1 यूनिट की वैल्यू 6, मतलब यह 30 और यह 24। मतलब कह सकते हो कि अगर यह पूरा वॉल्यूम चौवन यूनिट है तो यह 30 यूनिट है और ऊपर 24 यूनिट है। तो जब 30 यूनिट तक सिर्फ भरेगा, 30 यूनिट तक सिर्फ भरेगा, तो 30 यूनिट तक भरेगा तो कितने घंटे में भरेगा 30 यूनिट तक, पहले 30 यूनिट तक भरेगा तो टाइम क्या लगेगा, 30 अपॉन क्या हुआ 3, ठीक है। अब क्या होगा कि अब यह क्या होगा कि बाकी के 24 यूनिट में क्या होगा कि यह भरेगा और यह खाली करेगा, मतलब यह 3 पार्ट भरेगा और ये 2 पार्ट खाली करेगा, मतलब सिर्फ एक पार्ट भरेगा, मतलब यह, तो यह 10 प्लस 24 मतलब 34 घंटे लगेंगे। कितने घंटे लगेंगे, 34 घंटे। तो आंसर आ गया 34 आवर्स। देखो कितना शानदार क्वेश्चन था, समझ में आ गया।
चौंतीस इज द राइट ऑप्शन, चौवन गलत है, चौंतीस इज द राइट ऑप्शन। ठीक है, देखो कितना बेहतरीन क्वेश्चन था। आप सच में बताओ कि कितना मतलब मजा आ गया, मुझे ऐसा लगता है। अगर आपको मजा आया तो आप लिखो यस सर मजा आ गया, और ज्यादा से ज्यादा शेयर करो और लाइक करो। देखो कितना कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था, इमेजिनरी करना था कि अगर मान लो कि यह एक टैंक है, एक टैंक है, तो वह टैंक जो पूरा भरा हुआ टैंक था, कह सकते हो, मैं एग्जांपल समझाता हूं, एग्जांपल मेरे पास कोई वो नहीं है अभी। चौंतीस फिलिंग का तीस घंटे में सर, तो फिल करने में दो चौंतीस इज आंसर, बिल्कुल सही है। पहले फिलिंग में तीस को दस घंटे, फिल करने में दोनों ओपन होने पर चौंतीस इज द आंसर, बिल्कुल सही है। ठीक है, क्लियर। एक बार फिर से रिपीट करता हूं जिनको नहीं समझ में आया। बच्चे आप इमेजिन करो कि यह एक टैंक है, इस पर एक Pipe लगा हुआ है four five by ninth part पे, मतलब इसको पूरे वॉल्यूम को नौ भाग बांटो, वॉल्यूम को तुम नौ भाग बांटो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ भाग में बांटो, तो नौ भाग में बांटो, पांचवें भाग पर एक दो तीन चार पांच, मतलब यहां एक Pipe लगा हुआ है जो पानी निकलेगा, मतलब कह सकते हो पांच भाग पहले पानी भरेगा, तब अगले चार भाग में एक दो तीन चार, ऐसे कर दो ना, दिस इज द, मतलब क्या हुआ, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यह चार भाग ऊपर है और पांच भाग नीचे है, एक दो तीन चार पांच, समझ में आ रहा है? तो मतलब जब पांचवें भाग तक पहुंचेगा तब खाली करना शुरू होगा, क्योंकि पहले से भरते रहेगा, यहां भर रहा है पानी, कोई दिक्कत है, तो यह तीन यूनिट काम करता है या दो यूनिट काम करता है। तो क्या दिया कि अगर टोटल वॉल्यूम यहां क्या है, ये चौवन क्या आता है, टोटल कैपेसिटी, शुरुआत में बोला था कि चौवन जो होता है एलसीएम वो टोटल कैपेसिटी होता है टैंक का, तो टैंक की टोटल कैपेसिटी चौवन को तुम five, four is to five में बांटे, तो यह क्या हुआ, यह आ गया चौबीस पार्ट, यह आ गया तीस पार्ट। तो पहले तीस पार्ट में सिर्फ भरेगा, इस पहले तीस पार्ट में सिर्फ भरेगा, तो कितना टाइम लगेगा, तीस डिवाइड बाय एक यूनिट कितनी देर में भरता है, तीन, तो तीस बटे तीन मतलब दस घंटे ये लगा। अब आगे जो है चौबीस यूनिट को भरने में ये क्या हुआ कि ये तो भर रहा है इधर से, लेकिन इधर से खाली हो रहा है, मतलब अगला चौबीस यूनिट में क्या हो रहा है, ये तीन यूनिट भर रहा है, ये दो यूनिट खाली हो रहा है, मतलब सिर्फ एक यूनिट भर रहा है, मतलब चौबीस बटे एक, मतलब दस प्लस चौबीस मतलब चौंतीस घंटे लग जाएंगे टोटल। बताओ कितना बेहतरीन था। ठीक है, क्लियर है, किसी को दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मैं चल रहा हूं। ठीक है, चलिए देखो यह भी क्वेश्चन वैसा ही सेम है, थोड़ा सा लेवल थोड़ा सा चेंज किया हूं, लेकिन कॉन्सेप्ट सेम है उस क्वेश्चन का। तो इस क्वेश्चन को आराम से पढ़ो, कोई जल्दी नहीं है, आराम से पढ़ो, एक बार सोचो कि इस क्वेश्चन को और क्या कर सकते हैं और फिर बनाओ, आराम से पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, जरा पढ़ो इसे आराम से और बताओ इसका आंसर क्या आएगा। इसको आप आराम से पढ़ो और बताओ आंसर क्या आएगा। ठीक है, जल्दी, जरा फास्ट।
देखिए क्या क्वेश्चन दिया है कि टू एम्प्टी टैप है which can completely empty a full tank in 60 hour. दो एम्प्टी टैप है जो कंप्लीटली खाली कर सकता है इस टैंक को 60 घंटे और 40 घंटे। इस बार दो टैंक जो खाली हो रहा है, एक हाफ आधी ऊंचाई पे लगा हुआ है, एक फोर बाय फिफ्थ ऊंचाई पे लगा हुआ है। समझना ध्यान से, एक हाफ ऊंचाई पर है और एक जो है हाफ ऊंचाई पर है, एक फोर बाय फिफ्थ ऊंचाई पे है। तो 4 और 5 का एलसीएम 10 ले लो, तो 10 भाग पे, तो एक 10 भाग के मतलब एक पांचवें भाग पे लगा हुआ है, टोटल 10 भाग कर दिए। देखो 10 भाग करो, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4, समझ हो जाते हैं 5, ये हो गया 5। एक क्या है आधी ऊंचाई पे, मतलब एक यहां खाली करने वाला टैंक लगा और एक बार फोर बाय फिफ्थ पे लगा हुआ है, मतलब 80% पे लगा हुआ है। अगर 10 भाग करूं तो आठवें भाग पे लगा हुआ है, 5 6 7 8, एक यहां लगा हुआ है खाली करने, एक यहां से टैंक गिर रहा है, एक यहां से खाली हो रहा है। अब जो ऊपर लगा हुआ आधी पे वह 60 घंटे में भर सकता है, तो उसको ए मान लो यह 60 घंटे में खाली कर सकता है, और बी मान लो वह 40 घंटे में खाली कर सकता है। ठीक है, तो ए कर सकता है 60 घंटे में खाली और बी कर सकता है कितने, 40 घंटे में खाली, और बी वाला पार्ट ऊपर लगा हुआ है, यहां लगा हुआ है 8वें पोजीशन पे। अब क्या दिया हुआ है कि एक टेम्प जो फिल कर सकता है 12 घंटे में, तो सी 12 घंटे में फिल कर सकता है। तो यह दोनों खाली कर रहा है और यह फिल कर रहा है। एलसीएम लो, एलसीएम क्या आ गया 120। बच्चे जैसे एलसीएम 120 आ गया, मतलब आप क्या किए, पूरा 120 को 10 भागों में बांट दो। 120 को 10 भागों में बांटोगे तो सब 12 12 आ जाएगा, 12 12 12 12 12 12 12 12 12 12, ये 10 भाग में आ गया सब। टोटल ये जो 120 को हमने 10 भागों में बांट दिया, तो 10 भागों में बांट दिया, मतलब ये हिस्सा 50%, मतलब कह सकते हो ये 60 यूनिट है। ये हिस्सा क्या है, बारह बन चौबीस बात छत्तीस, ये 36 है और ऊपर क्या है 24 है, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या हुआ, काम शुरू हुआ। देखो 1 आवर वर्क क्या हुआ, 2 यूनिट क्योंकि माइनस है, ये 1 आवर वर्क क्या हुआ माइनस तीन यूनिट, और ये 1 आवर क्या हुआ प्लस टेन। तो पहला अब टाइम कितना कितना लगेगा, पहला 60 को भरने में सिर्फ भर रहा है, कोई खाली नहीं हो रहा, तो पहला 60 अपॉन क्या हुआ 10, 60 अपॉन 10 सिर्फ क्या हो रहा है, भर रहा है। अगला में देखो क्या है, अगला क्या हुआ, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक में कौन, सी भर रहा है और ए खाली कर रहा है, बी का काम शुरू नहीं हुआ है। अभी क्या हुआ, सी भर रहा है और ए खाली कर रहा है, बी का काम शुरू तब होगा जब यहां पहुंचेगा। तो ये 1 2 3 बीच में क्या है 36 यूनिट, तो बीच के जो 36 यूनिट है उसमें क्या कर रहा है, ए भर रहा है, लेकिन कौन खाली कर रहा है, तो मतलब सी भर रहा है, ए खाली कर रहा है, मतलब 10 माइनस दो।
अगले में क्या हो गया, अगला क्या बच गया चौबीस। इस चौबीस में क्या हो रहा है, ए भर रहा है, बी भी खाली कर रहा है और सी भी खाली कर रहा है। तो टोटल टाइमिंग क्या हुआ देखो, छह प्लस ये क्या हुआ छत्तीस बटे आठ, छत्तीस बटे आठ नौ बटे दो, छत्तीस बटे आठ नौ बटे दो प्लस क्या हुआ चौबीस, चौबीस बटे पांच, तो चौबीस बटे पांच आ गया, चौबीस बटे पांच क्या आ गया देखो, चौबीस बटे पांच क्या, पांच चौक बीस, फाइव पॉइंट एट, मतलब क्या हुआ ये हो गया छः नौ छः पंद्रह, साढ़े चार, साढ़े चार आ गया। ये देखो ये क्या आ गया छः घंटे, ये क्या हुआ अपने पास चार घंटे तीस मिनट, और यह क्या हुआ चार घंटे तीस मिनट, और वो क्या हुआ पांच, पांच चौक बीस, चार घंटे चार बटे पांच अड़तालीस मिनट। तो क्या हुआ तो छः चार दस चौदह और अड़तालीस क्या हुआ अठहत्तर, मतलब क्या हुआ पंद्रह घंटे अट्ठारह मिनट। तो पंद्रह घंटे अट्ठारह मिनट इज राइट ऑप्शन। देखो कितना शानदार था क्वेश्चन। सर हम कोटा के स्टूडेंट हैं, पुणे से इंजीनियरिंग करके लखनऊ लॉकडाउन की वजह से पुणे में फंस गए हैं, हम घर आना है प्लीज़ बस सर्विस स्टार्ट करने वाली गवर्नमेंट पुणे से बच्चों को लाने हैं। ओके गोपी क्या बता रहे हैं आप? गोपी कल्याणी बोल रहे हैं कि वह कोटा के स्टूडेंट हैं। गोपी आपका मैसेज ऊपर चला गया। देखिए पंद्रह घंटे अट्ठारह मिनट कितना शानदार था, बताओ इससे बेहतरीन क्वेश्चन, इतना कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन हो सकता है। चार साल पहले भी सेम प्रॉब्लम करवाया था मैंने, करवाया था सेम प्रॉब्लम चार साल पहले। सही है, अगर चार साल पहले अगर मैं इतना एडवांस था तो, तो बहुत बड़ी बात है। मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, अगर चार साल पहले अगर ऐसा क्वेश्चन मैंने करवाया था तो सोचो आज तक तो किसी ने नहीं करवाया ऐसा क्वेश्चन, और अभी एक दो साल तो नहीं करवा पाएंगे सर। एक बार फिर से बता देता हूँ, ठीक है गोपी, आप एक बार फिर से मैसेज डाल दें आपके क्या है, मैं संदेश दे दूंगा सबको। देखिए ये क्वेश्चन में फिर से समझिए क्या है दिया हुआ था क्वेश्चन में कि यह एक टैंक है, समझा लेने दीजिए। क्या हुआ कि एक Pipe जो है आधी ऊंचाई पर, एक Pipe अस्सी परसेंट की ऊंचाई पर है। एक Pipe आधी ऊंचाई पर है यहाँ और एक Pipe जो है अस्सी परसेंट की ऊंचाई पर है, ठीक है। और तीसरा Pipe सबसे ऊपर है जो क्या कर, क्या कर रहा है, भर रहा है। तो यह पहला जो है वो साठ घंटे में खाली कर सकता है और बी जो है दूसरा वह चालीस घंटे में खाली कर सकता है और सी छः बारह घंटे में भर सकता है। एलसीएम हो गया एक सौ बीस, तो एक सौ बीस ले लो टोटल कैपेसिटी इसकी। अब Pipe कहाँ कहाँ है, एक आधी पे है तो एक सौ बीस का आधा साठ पे, मतलब साठ लीटर भरेगा तो एक खाली करना शुरू करेगा। और ये अस्सी परसेंट पे तो एक सौ बीस का अस्सी परसेंट क्या होता है, एक सौ बीस का अस्सी परसेंट 96 पे, तो मतलब ये 60 से और 36 ऊपर जाओ, तो ये बीच वाला जो एलिमेंट है ये क्या है, 36 है, ये 36 है, ऊपर क्या बच गया 24। देखो ये पूरा का पूरा आ गया वॉल्यूम। अब क्या हुआ कि पहले 60 को सिर्फ ए भरेगा, तो इन 60 को भरने में 60 अपॉन मतलब सी भर रहा है, तो सी की एफिशिएंसी क्या है 10, तो 60 अपॉन 10। अगला अब यह बीच का काम, यह 36, यह जो 36 होगा 60 से यहां तक जाएंगे, इस 36 में सी भर रहा है और ए खाली कर रहा है, तो सी भर रहा है 10 और ए खाली कर रहा है माइनस टू, तो छत्तीस अपॉन दस माइनस टू मतलब नाइन बाई टू, साढ़े चार घंटे। अब लास्ट का जो 24 यूनिट काम है उसमें क्या है, तीनों इन्वॉल्व हो गया, ए बी सी तीनों, तो 24 अपॉन दस माइनस तीन माइनस दो मतलब चौबीस बटे पाँच, चौबीस बटे पाँच चार घंटे, यहाँ क्या हुआ 48 मिनट, तो छः घंटे चार घंटे तीस मिनट और चार घंटे अड़तालीस मिनट, मतलब टोटल आया 15 घंटे 18 minute is the right option. Clear है, किसी को दिक्कत नहीं, सबको समझ गया, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं, समझ में आ गया कि कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। चलिए कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। 36 कहां से आया बच्चे, 36 आया, ये देखो ना कि यह चार बटे पांच भाग मतलब 80% पे है, 80% पे, किस पे बोला, फोर बाय फिफ्थ पार्ट पे बॉटम से, मतलब 80% पे, तो 120 का 80% निकालेंगे चार बटे पांच, तो ये क्या हुआ, ये 5 से काटो तो ये क्या हुआ 120 का, तो 120 का काटे दिया क्या हुआ चौबीस चौके छियानवे पे, तो छियानवे पे है, तो यहां तक 60 हो चुका है, तो जहां छियानवे मतलब ये यूनिट 36 हो गया, ये 24 हो गया और ये 60 आ गया। कोई दिक्कत, क्लियर है? अब समझ में आया मुकेश 36 कहां से आया, ठीक है। चलिए बच्चे, यह डेली क्लास 12 बजे स्टार्ट होती है, 12 बजे यह डेली क्लास शुरू होती है, maths की पाठशाला 60 डेज Master Plan. यह I think आज 34वां दिन है, 34 दिन गुजर चुके हैं और अभी उसमें बहुत टॉपिक पढ़ा चुका हूँ, percentage, profit loss, simple interest, compound interest, ratio, partnership, mixture, ages, average, time and work. अब टाइम एंड वर्क में ये pipe and cistern चल रहा है, इस और पीवाईपी की भी होता है। अब नेक्स्ट जब होगा मंडे से फिर टाइम एंड डिस्टेंस शुरू होगा, उसके बाद फिर एडवांस चालू होगा। 60 डेज में पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही है। चलिए नेक्स्ट की ओर चलता हूं। चलिए बताइए क्वेश्चन तो नॉर्मल वह टाइप हो गया खत्म, या नेक्स्ट जल्दी बताओ फास्ट। रोमिला डेली क्लास ये देखिए ना आप, डेली क्लास 12 बजे होती है, ये लिखा हुआ है मस्ट वॉच SSC adda यूट्यूब 12:15, वैसे तो 12:15 लिखा हुआ है लेकिन 12 बजे डेली क्लास शुरू हो जाती है। और ये 60 डेज Master Plan है।
देखो यस डे वन से देख रहे हैं, गुड। नोटिफिकेशन की कोई जरूरत नहीं होती है, पता है कि बारह बजे क्लास शुरू होती है तो बस बारह बजे आ जाना होता है। बताओ इसका आंसर क्या आएगा जल्दी से जरा फास्ट। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो बच्चों आप लोग। क्या दिया क्वेश्चन में, देखो इजी सा क्वेश्चन है कि tank of capacity sixty litre have two inlet of same capacity and one outlet pipe है। दो इनलेट Pipe है और जो भरता है और एक outlet pipe. When all three are open together it takes eight minute to fill the tank. If outlet pipe increase by one point five times, outlet pipe को डेढ़ गुना बढ़ा, बढ़ा दिया जाए, then tank will never fill, तो टैंक कभी भी नहीं भरेगा। Find the minimum flow rate of the outlet for this to be happen. बताओ क्या आएगा आंसर। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दे दिया है कि एक टैंक जिसकी कैपेसिटी साठ लीटर है और इसमें क्या दिया हुआ है कि दो इनलेट Pipe है, तो इनलेट Pipe मान लो टू ए है और आउटलेट Pipe क्या है, बी है, ठीक है। यह काम कर देता है, ठीक है, ओपन टुगेदर। और कितनी देर में काम करता है, आठ मिनट में काम करता है। तो टोटल काम क्या है, साठ यूनिट, ठीक है, साठ लीटर पूरा काम है। अब क्या दिया कि आउटलेट Pipe का रेट को डेढ़ गुना बढ़ा दिया मैं, तो मतलब यह two A plus one point five B कर दूं तो यह कभी भी टैंक नहीं भर पाएगा, यह कभी भी टैंक नहीं भर पाएगा। इट मीन्स कि क्या होगा, जितना खाली होगा, क्या दिया है, find the minimum flow rate of the outlet कि हाँ बढ़ा the tank will never filled. Never filled मतलब क्या हुआ कि जितना ये भरेगा उतना ये खाली कर देगा, मतलब इसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी। मतलब A two A equal to क्या आ जाएगा, वन पॉइंट फाइव बी, मतलब three by two B, three by two B. तो यहां से क्या आ गया बच्चे, A by B equal to आ गया, this is the three by four. तो ए बी की एफिशिएंसी का रेशियो थ्री टू फोर होगा। ए बी की एफिशिएंसी का रेशियो क्या है, थ्री टू फोर। तो अब यह देखो कि यह थ्री टू फोर लिखेंगे तो two into three plus four into eight, efficiency क्या है यहाँ सिक्सटी है, रहने दो। तो यहाँ क्या हुआ अपने पास देखो, तो तीन दूनी छः चार दस, छः चार दस, दस से अस्सी, अस्सी यूनिट हो गया टोटल। क्या है, अस्सी यूनिट। अस्सी यूनिट की वैल्यू जो है, अस्सी यूनिट की वैल्यू वह क्या है, साठ लीटर। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या आ गई, बीस दिया साठ, बीस चौका अस्सी, तीन बटे चार लीटर। तो क्या पूछा है, find the minimum flow rate of the A, A की, ए की एफिशिएंसी क्या है, दिस इज द थ्री, बीस लीटर पर मिनट। एक second, this will be the, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये तीन है ए की एफिशिएंसी, ए की एफिशिएंसी तीन है तो नौ बटे चार आना चाहिए आंसर।
Got it? I don't understand. ठीक है, हम लोग आपके ओल्ड स्टूडेंट, फिर भी नोटिफिकेशन पता नहीं था। कोई बात नहीं अंकित, यह समझ में आया कॉन्सेप्ट क्या था? देखो मैं समझाता हूँ क्या दिया है क्वेश्चन में कि एक टैंक जो है वो 60 लीटर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दिया है क्वेश्चन में क्या, वन आउटलेट Pipe है, वन आउटलेट Pipe है, ठीक है, two A plus B, two inlet Pipe है। When all the pipes are open together, tank will be 8 minute to fill the tank. Tank को 8 मिनट लगता है भरने में, ठीक है, 8 मिनट लगता है। If the outlet pipe rate, outlet flow rate, outlet प्रवाह दर 1.5 गुना बढ़ दिया जाए, इंक्रीज्ड 1.5 टाइम्स, मतलब सही है। Tank will never fill, tank कभी नहीं भरेगा, मतलब टैंक जितना भरेगा उतना ही खाली होगा, तो बिल्कुल सही है। टू ए इक्वल टू क्या, 1.5 बी, तो ए बाई बी आ गया अपने पास थ्री बाई फोर, बिल्कुल सही है। ए बी की एफिशिएंसी थ्री बाई फोर, तो कितना देर में भरा यह टैंक? ओ सॉरी, देखो एक चीज हमने गलत कर दिया ना, ये खाली कर रहा है ना, यह बी खाली कर रहा है तो यहाँ माइनस होना चाहिए, बी खाली कर रहा है तो यहाँ माइनस होगा, तो क्या हुआ टू ए, तो ए की एफिशिएंसी क्या है 3, और बी कितना है माइनस चार, तो इंटू आठ देर में ये खाली कर लेता। तो अब आपके पास क्या हुआ देखना ध्यान से, इंटू आठ, तो क्या हुआ छह में दो गया, क्या बच गया दो, मतलब सोलह। तो सोलह यूनिट की जो वैल्यू है वह क्या है, सोलह यूनिट की वैल्यू वह है अपने पास क्या साठ। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या आ गई, चार से कट गया पंद्रह, चार, पंद्रह बटे चार, पंद्रह बटे चार एक यूनिट की वैल्यू आ गई। तो पूछा क्या है, find the minimum flow rate of the outlet pipe. तो आउटलेट Pipe का फ्लो क्या है चार यूनिट, तो चार यूनिट की वैल्यू क्या आ गई, चार यूनिट की वैल्यू आ गई अपने पास फोर। बी का वैल्यू पूछा है, बी का हुआ चार यूनिट, तो चार इंटू पंद्रह बटे चार मतलब पंद्रह लीटर पर मिनट, बी ऑप्शन। ठीक है, कहीं को देखो यहाँ 2.5 भी होना चाहिए, नहीं नहीं 2.5 तब होता इंक्रीजेस होता है कि इंक्रीज बाय, यह दिया हुआ सिंपल सा इंक्रीज्ड 1.5 टाइम्स, मतलब डेढ़ गुना बढ़ जाती है, डेढ़ गुना ज्यादा नहीं हो जाती है, आउटलेट प्रवाह दर डेढ़ गुना हो जाती है, तो डेढ़ गुना हो जाती है, सिंपल सा इंक्रीज 1.5 टाइम्स है यहाँ। अगर ये होता ना कि इंक्रीजेस बाय 1.5 टाइम्स, या होता कि इंक्रीज मतलब ज्यादा हो जाती है डेढ़ गुना, मतलब वो फिर ढाई गुना होता है। ये सिंपल सा दिया हुआ है कि डेढ़ गुना हो जाती है। ठीक है, क्लियर है, कोई डाउट नहीं। एग्जाम में ऐसा ही होता है और टाइम चला जाता है, बिल्कुल सही बोल रहे, एग्जाम में ऐसा ही होता है कि हम छोटा सा गलती किए, यहाँ हमें पता है कि बी आउटलेट है तो बी आउटलेट है तो मतलब बी माइनस होना चाहिए, और बी माइनस होना चाहिए और हम यहाँ प्लस किए हुए जा रहे हैं। तो यह माइंड जो होता है ना, यह ये यही सब चीजें पेपर में होती है जब हमें फंसा देता है, जब हमें लगता है यार घर में तो बन गया था ये क्वेश्चन, पेपर में नहीं बन पाया, तो यही रीजन होता है। गॉट इट, क्लियर है, समझ में आया? किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं? समझ में आया क्या कॉन्सेप्ट था, क्या बताने की कोशिश कर रहा था?
ठीक है, क्लियर है। एक बार फिर से बता दो जिनको नहीं समझ में आया, सिंपल सा था क्वेश्चन, नो कुछ भी ज़्यादा नहीं तामझाम था कि दो आउटलेट दो इनलेट Pipe है, मतलब टू ए प्लस बी आठ मिनट में पूरा काम साठ कर देता है, कोई दिक्कत नहीं, इसको तो आप अलग रहने से कोई यूज भी नहीं है। अब क्या दिया है कि अगर आउटलेट Pipe तो यही है, इनलेट Pipe टू ए यही है, लेकिन आउटलेट Pipe को डेढ़ गुना कर दूं तो कभी टैंक नहीं भरेगा, मतलब जितना टैंक भरेगा उतना खाली होगा। इसकी मीनिंग क्या होगा, ये माइनस, ये क्या हुआ, A by B equal to three by minus four आ गया, मतलब ए की एफिशिएंसी तीन है, बी की एफिशिएंसी माइनस चार है। अब इसमें पुट कर दीजिए तो two into three minus four into eight, मतलब क्या हुआ, ये सोलह यूनिट, पूरा टैंक भर गया तो सोलह यूनिट की वैल्यू सिक्सटी लीटर, तो एक यूनिट की वैल्यू पंद्रह बटे चार। तो या यहाँ से भी कर सकते हो ना, यस देखो कुछ करने की जरूरत नहीं थी। यहाँ क्या हो गया, यहाँ आ गया इक्वल टू यह सिक्सटी लीटर है, तो यहाँ क्या आ गया, यहाँ आ गया सोलह यूनिट की वैल्यू जो है वो सिक्सटी लीटर है। तो बी की एफिशिएंसी क्या है, चार यूनिट, तो चार यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, पंद्रह लीटर पर मिनट। आंसर आ गया पंद्रह, लो आंसर। ऐसा नहीं कि टफ क्वेश्चन है, नॉर्मल सा क्वेश्चन था। सर ए एंड बी का रेशियो कैसे निकालेंगे पता नहीं चला था। अरे बच्चे नॉर्मल सा दिया हुआ है कि ए को दुगना कर दूं ए की एफिशिएंसी को और बी की एफिशिएंसी का डेढ़ गुना कर दूं तो यह Pipe कभी नहीं भरेगा, मतलब जितना ये भरेगा उतना ही खाली होगा, मतलब दोनों मिला के जीरो होगा, कभी नहीं भरेगा। तब क्या, जितना ये भर रहा है और उतना ही ये क्या कर रहा है, खाली कर रहा है, तभी वो नहीं भरेगा ना, तो मतलब इक्वल टू जीरो कर दिए, तो इसलिए ए और बी का रेशियो आया थ्री टू माइनस फोर। कोई दिक्कत? चलिए यह बताओ जरा जल्दी से, फास्ट फास्ट करो, इसका आंसर बताओ क्या आएगा, इसका आंसर करो फास्ट क्या आएगा। At what time would the cistern be filled by three pipes whose diameter are 1 centimeter, इतना सेंटीमीटर, इतना centimeter? Well, the largest alone fill in 122 minute. The amount of water flowing each pipe be proportional to the square of its diameter. Normal सा क्वेश्चन है, जल्दी बताओ फास्ट। सर लेकिन डेढ़ गुना करने पर तो नहीं भरेगा ना आपने लास्ट। बच्चे क्या हुआ देखो, डेढ़ गुना करने तो बी की वैल्यू डेढ़ गुना नहीं है ना, बी इंटू डेढ़ था। पिछले वाले में हमने लिखा था क्या, पिछले वाले में हमने लिखा था देखो टू ए प्लस बी लिखा हूं तब साठ लिखा हूं, टू ए माइनस डेढ़ गुना बी नहीं लिखा हूं। यहां ये नहीं लिखा हूं कि two A into one point five B, यहां सिर्फ बी है, टू ए माइनस बी है, तब ये भर रहा है। समझ में आया सौरभ? बताइए इसका आंसर क्या आएगा। क्या हो गया, इजी शॉर्ट, हा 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 हा, बहुत हंस रहे हो आप।
बताइए जल्दी फास्ट इसका आंसर क्या आएगा। देखो सिंपल सा क्वेश्चन है। सिंपल क्या है कि कोई एक सर्कुलर Pipe से जो पानी बाहर आता है वो किस पे डिपेंड करता है? वो दिया है कि उसके पानी की मात्रा उसके व्यास के वर्ग के समानुपाती होता है, मतलब उससे पानी कितनी बाहर आए एफिशिएंसी उसके क्या आता है व्यास के वर्ग के समानुपाती होता है। तो इसकी एफिशिएंसी का रेशियो क्या आ जाएगा? तीन Pipe का वन का स्क्वायर, ये क्या आ जाएगा तीन एक चार, सोलह बटे नौ, और ये क्या आ गया चार। ये इनकी एफिशिएंसी का रेशियो है, मतलब रेशियो आ गया नौ इस टू सोलह इस टू छत्तीस, ये इनकी एफिशिएंसी का रेशियो है। तो टाइमिंग का रेशियो क्या आ जाएगा? Just opposite, one by nine, one by sixteen और वन बाय छत्तीस। इसका एलसीएम क्या हुआ? एक सौ चौवालीस, नौ सही है चार, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस ले लो एलसीएम, एक सौ चौवालीस से मल्टीप्लाई कर दो तो ये नौ से कट गया, क्या हुआ सोलह, ये सोलह से कट गया नौ, ये छत्तीस से कटा कितनी बार में, चार बार में। तो ये क्या आ गया इनका टाइमिंग का रेशियो सोलह, नौ और चार। अब बोल रहा है कि the largest Pipe, सबसे लार्जेस्ट वाला Pipe कौन सा है? सबसे लार्जेस्ट Pipe ये है जो टाइमिंग कम ले रहा है। तो सबसे लार्जेस्ट Pipe जो है क्या दिया हुआ है, when the largest pipe fill in 122 minute, 122 minute में भर सकता है। तो इन what time fill three, तीनों मिलके कितनी देर में भरेगा? तो आप क्या लिखो, ऐसे लिखोगे चार इंटू एक सौ बाईस इक्वल टू तीनों मिलके सोलह नौ क्या हुआ पच्चीस, पच्चीस और चार उनतीस इंटू टी। ठीक है, अब ये काट, काट दो, क्या हुआ तिया पाँच छः पैंतालीस चार, कुछ गलत तो नहीं हुआ है, देख लो एक बार। Seventy two is the right option, हमने कुछ गलत तो नहीं किया। ये आगे अपने पास का छत्तीस चौके छः चौके चौबीस के चार बाकी दो चार बारह दो, बिल्कुल सही। टाइमिंग का रेशियो सोलह सोलह नौ चौवालीस से नौ सोलह नौ चार है और चार की वैल्यू एक सौ बाईस है, चार की वैल्यू एक सौ बाईस है तो चार इंटू एक सौ बाईस, तो ये देखो ये गलत कर दिया ना, यहाँ क्या जरूरत था इसको करने का, यहीं से निकाल लो तो ये एफिशिएंसी आ गई ना, तो नॉर्मल सा था यहीं से बना लेते, एफिशिएंसी आ ही गई थी। तो सबसे लार्जेस्ट Pipe ये है सी, तो सी कर सकता है कितनी देर में 122 मिनट, इसकी एफिशिएंसी कितनी है 36, तो 36 इंटू चार equal to A plus B plus C, तो सोलह नौ क्या हुआ पच्चीस, और पच्चीस और छत्तीस छः पाँच ग्यारह एक बाकी एक तीन दो पाँच एक छः इकसठ आ गया। तो इकसठ यह कितनी देर में कर सकता है, देखो ना ये बोला छत्तीस कर सकता है 122 मिनट में, तो यह क्या हुआ टोटल मिला दूं तो क्या हुआ इकसठ कितनी देर में टी, तो कट गया यह दो से छत्तीस दूनी बहत्तर। मुझे लगता है दिमाग काम करना बंद कर दिया, मुझे लगता है मेरा दिमाग काम करना बंद कर दिया। ठीक है, तो 72 is the right option.
ठीक है, कौन है यह इजेज शॉर्ट गेमिंग? गलत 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 गलत, क्यों गलत हो गया? सबका सही तो है बहत्तर इधर। मेरा दिमाग काम करना बंद कर दिया, मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही रखते हैं क्योंकि ठीक है, क्लियर है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो एक वायरस आ गया है, कुछ वायरस जो होते हैं ना, देखिए, ठीक है, हाँ किसी ने समोसा खिला के भेजा होगा, रहने दो, ठीक है। ये चीजें समझ में आ गई कि यह इफिशियंसी आ गई तो सी कर सकता है अकेले, क्या हुआ छत्तीस इफिशियंसी है, तो इफिशियंसी को टाइम से मल्टीप्लाई करो तो टोटल वर्क आता है, तो इफिशियंसी को टाइम से मल्टीप्लाई किया तो टोटल वर्क आ गया। अब बोलता है तीनों मिलके, तो तीनों मिलके इफिशियंसी क्या हुई सोलह नौ प्लस छत्तीस इकसठ इंटू टाइम टी, टी की वैल्यू बहत्तर आ गई, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो बच्चे अब यह जो है ना, यह क्वेश्चन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अब ये कल ही करेंगे। एक क्वेश्चन बस दे देता हूँ होमवर्क में, मेरे ख्याल से आपको ये वाला क्वेश्चन बना लो, मेरे ख्याल से कौन सा, चलो ये बना लो होमवर्क में, ये आपका एक क्वेश्चन होमवर्क में, इसको बना के आंसर करना, आसान सा दिया हूँ क्वेश्चन, ज़्यादा टफ नहीं दिया हूँ आज। ये आपका जो है होमवर्क है, ये क्वेश्चन, इसको बनाना आप, ठीक है, गॉट इट। तो यह क्वेश्चन ना आसान सा, हल्का अच्छा सा क्वेश्चन है, नॉर्मल सा क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा टेक्निकली क्वेश्चन है। अगर यह क्वेश्चन आप बनाते हो तो आपको देखता हूँ सही लगेगा, क्वेश्चन सही है। हाँ, और आपको बता दूं कि maths प्रीमियम बैच जो है बच्चे, मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे दूं कि maths प्रीमियम बैच के बारे में। तो maths प्रीमियम बैच ना देखो उन बच्चों के लिए है, maths प्रीमियम बैच यह अर्थमेटिक का है बैच है, यह क्या है अर्थमेटिक का भी बैच है, बाद में यह एडवांस शुरू होगा, इसमें बाद में एडवांस उसका बैच शुरू करूंगा। ये अर्थमेटिक का बैच है। तो बेसिकली क्या है उन बच्चों के लिए है जैसे आपके भाई बहन, छोटे भाई बहन जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने के बारे में सोच रहे हैं, या वह स्टूडेंट जिनका बेस स्ट्रांग नहीं है। देखो जिनका बेस स्ट्रांग है उनको कोई दिक्कत नहीं हो, आप यहाँ यूट्यूब पे पढ़ते रहो, आपको अच्छे क्वेश्चंस मिलते रहेंगे, दिस इज गुड। लेकिन जिनका बेसिक स्ट्रांग नहीं है, जिसका बेसिक वीक है और जो डाउट नहीं पूछ पाते हैं, छोटी छोटी चीज़ों पर देखता हूँ बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं ना जो डाउट नहीं पूछ पाते हैं, जिनको लगता है कि ये चीज़ कैसे हुआ, तो उनके लिए मैं ये बैच लेके आ रहा हूँ। और यह बैच जो है यह उन्नीस मई से शुरू होगा।
आपको स्टोर अड्डा पे ये मिल जाएगा, स्टोर adda247 पे यह आपको बैच मिल जाएगा maths प्रीमियम बैच करके। तो यह प्रीमियम इसलिए मैंने रखा है कि ये उन बच्चों के लिए बस जिन बच्चों को वन टू वन, जैसे होता है ना, जैसे आप स्कूल में पढ़ते थे, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते जो ट्यूशन नहीं लेते थे, अब स्कूल में गए, देखो आपका कह सकते हो कि यूट्यूब एक तरीके से स्कूल है, यूट्यूब जो एक तरीके से स्कूल, आप स्कूल आते हो, पढ़ते हो, होमवर्क मिलता है, चीज़ें चले जाते हो। और कुछ कुछ बच्चे ऐसे होते थे जो स्कूल के साथ साथ एक्स्ट्रा ट्यूशन क्लासेस लेते थे, तो उनके लिए वो है maths प्रीमियम बैच। मतलब एक तरीके से सोच सकते हो आप बिना उसको लिए भी आप सेलेक्ट हो सकते हो अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर आपका कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम है तो वह बैच आप ज्वाइन कर सकते हो, या आपके दोस्त भाई बहन जो तैयारी करने के बारे में सोच रहे हैं उनको आप प्रेफरेंस दे सकते हो कि अगर तुम सोच रहे हो तो एक बार यह बैच पढ़ के देखो। आपका अर्थमेटिक, पहले अर्थमेटिक का शुरू करूंगा फिर बाद में एडवांस लेके आऊंगा, तो अर्थमेटिक पूरा पूरा कंप्लीट हो जाएगा। मतलब मैं उन बच्चों उसमें बेसिकली वह चीजें क्लियर करूंगा कि जो आप एट नाइन टेंथ में maths नहीं पढ़े थे ना, पहले उस मैथ को भी मैं एक बार कवर करवाऊंगा ताकि आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो ये जो छोटी छोटी चीजें आप करते हो ना, आपका फंडामेंटल डेवलप हो जाएगा। मतलब मैं आपको फिर वही बोलता हूँ ना कि एक सुनहरे भविष्य का जो नींव अगर आप रखना चाहते हो तो इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हो। मतलब प्रॉपर इसमें क्या होगा, डेली क्लास होगी, आपको एक मतलब सीट दूंगा और सीट का डिस्कशन होगा प्रॉपर। क्योंकि क्या होता है, जैसे पिछले बैच में बहुत ज्यादा बच्चे थे तो फिर मैं उतना डिस्कस नहीं, सबके डाउट नहीं ले पाता था। प्रॉपर लाइव डाउट होगा, मतलब आपने क्वेश्चन पूछा उसी समय और तुरंत उसी समय आपको सॉल्यूशन वहीं मिलेगा। ये नहीं कि बाद में मैं ग्रुप पे डाल दूंगा और ऐसा नहीं, वो लाइव डाउट सेशन भी उसमें होगा साथ में। मतलब पढ़ाई के साथ साथ आपको लाइव डाउट सेशन, मतलब आप कोई क्वेश्चन पूछ रहे हो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू और आपको मतलब क्वेश्चन जैसे जैसे बोर्ड पे जैसे आपका क्वेश्चन आ गया मेरे पास तुरंत, जैसे इस तरह का उसमें सिस्टम होगा कि एक लैपटॉप है दूसरा लैपटॉप सामने है, मतलब एक लैपटॉप आपने तुरंत भेजा क्वेश्चन मान लीजिए और वह तुरंत वह सामने मैं स्क्रीन पे उस पर आ गया हमारे स्क्रीन पे, और फिर मैं उसमें आपको डाउट बता रहा हूं कि यह क्वेश्चन ऐसे बनेगा, या आप कोई सॉल्यूशन भी भेज सकते हो, सर ये क्वेश्चन का मैंने ऐसे बनाया, बताइए इसमें क्या गलत है, तो वह चीज मैं डिस्कस करूंगा कि हाँ इसमें ये गलत है या ये, ये सही है। तो यह बैच सही है, मतलब आप प्रेफरेंस दे सकते हो अपने दोस्तों को, खुद को भी। चार्ज कितना है मेरे ख्याल से आप जाकर देख लेना, हजार रुपए के अराउंड जाएगा, हजार ग्यारह सौ के अराउंड है। देखो बच्चे मैं दो सौ तीन सौ इस बैच का नहीं रखा हूं, क्योंकि दो सौ तीन सौ रखने के बाद क्या होता है ना, अनलिमिटेड बच्चे उसमें आ जाते हैं। जैसे पिछली बार हमने बैच का टाइम नौ सौ निन्यानवे रख दिया था, अब इतना अनलिमिटेड बच्चे आ गए कि मैं परेशान हो गया। मतलब सात सौ में बाद में बिका था डिस्काउंट डिस्काउंट के बाद। और ये महापैक में यह बैच नहीं है, मैं पहले ही बता दिया कि यह बैच जो है महापैक में नहीं है। नंबर सिस्टम तो जो मैं पढ़ा रहा हूं उस बैच में कल से शुरू हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो यह बैच आप अपने दोस्तों को प्रेफरेंस दे सकते हो और आप अगर आपका कॉन्सेप्ट सही नहीं तो आप भी इसे ज्वाइन कर सकते हो। हाँ ये पेड बैच होगा बच्चे। सर बात भी सुन लिया कीजिए, क्या हुआ मुकेश बताओ, क्या पूरा दिखा दीजिए क्वेश्चन सर। कौन सा क्वेश्चन मैंने बता तो दिया होमवर्क के लिए, यह क्वेश्चन होमवर्क के लिए मैंने कौन सा यह दिया था ना होमवर्क के लिए, नहीं ये नहीं था, यह था क्वेश्चन, ये मैं बताऊंगा ना, ये कल करवाऊंगा। ये जो बच गए क्वेश्चन ना, ये क्योंकि कल भी pipe and cistern नहीं है, तो कल pipe and cistern में ये जो लास्ट वाले क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन मैं करवाते हुए जाऊंगा। और लास्ट में जो आपका, जैसे आपका टाइम एंड वर्क का होमवर्क जो नहीं बना था, वह क्वेश्चन में पीवाईपी जिस दिन करवाऊंगा ना सैटरडे को, उस दिन आपके होमवर्क के सारे क्वेश्चन बताऊंगा जो आपसे नहीं बने थे, ठीक है। हाँ, इस, इस बैच में जो है ना आपका, देखो मैं आपको बता दूं, अर्थमेटिक के जितने टॉपिक हैं प्लस इंक्लूडेड इसमें नंबर सिस्टम भी होगा, मैं पूरा सिलेबस भी इसमें बता दूंगा, इसमें percentage, profit loss, fraction, time and distance, और साथ में इंक्लूडेड नंबर सिस्टम होगा, इसमें नंबर सिस्टम भी होगा, क्योंकि नंबर सिस्टम, एलसीएम, एचसीएफ, ये सब अर्थमेटिक का ही पार्ट होता है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। इसमें नंबर सिस्टम भी होगा, आशीष बता दिया। Sir you must cover scheduler theorem as well as please sir, बिल्कुल करवा दूंगा वो भी, ठीक है, किसी को प्रॉब्लम। और हाँ, बेसिकली मैं आपसे यही करूंगा कि इस बैच में जो सिंसियर स्टूडेंट है प्लीज वही आना, क्योंकि पता है पिछले बैच में दो चार दस बारह ऐसे स्टूडेंट आ गए थे जो वास्तव में मुझे कभी-कभी इरिटेट कर देते थे। और मैं चाहता हूं दस ही बच्चे हो, लेकिन वो पढ़ने वाले बच्चे और वो पढ़े और वो पढ़ने के लिए आए, क्योंकि कहा था कुछ लोग इतना सस्ता में कभी-कभी महापैक में आ गया था वो बैच, अब कभी-कभी घूमते चले आए, कुछ भी बोले जा रहे हैं, तो वो क्योंकि देखो यूट्यूब पे तो हम ना कमेंट पे इतना ध्यान नहीं देते, लेकिन जब हम पेड में पढ़ाते हैं तो बच्चों के एक-एक कमेंट को देखते हैं और उस कमेंट को देखना, उसको सफर करना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ इसमें मतलब क्रीम स्टूडेंट आए और उससे क्रीम निकल के आए तो ऑब्वियसली सेलेक्ट होंगे, तो वो उससे फिर हमारा भी होता है, देखो एक बैच के मैक्सिमम बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है। तो वह उन्नीस मई से शुरू होगा, उन्नीस मई से आपका पूरा का पूरा, आप किसी भी चीज की तैयारी कर रहे हो, आप तैयारी सोच रहे हो कि मैं तैयारी करूं, अब आप एसएससी की, बैंकिंग की, रेलवे की, किसी भी चीज की तैयारी कर रहे हो, तो आप सोच रहे हो कि मैं तैयारी करूं, तो उसके लिए बेस्ट है। आपका फंडामेंटल जो मैं इतना स्ट्रॉन्ग कर दूंगा ना कि कोई भी एग्जाम में बैठोगे तो आपको कोई कोई दिक्कत नहीं होगी maths की वजह से, इस बात की गारंटी है, ठीक है बच्चे। और कोई दिक्कत कुछ पता ना? शाम की क्लास एसएससी के लिए भी है, नहीं शाम तो मैं आपको बैंकिंग के लिए पढ़ाता हूँ। शाम में जो क्लास होती है adda247 पे, उस पर पूरा ध्येय ही होता है बैंकिंग के बच्चों पे, क्योंकि उस पर डीआई मतलब बैंकिंग में कैसे क्वेश्चन आते हैं। हाँ, अर्थमेटिक और एडवांस करना है तो आप उसमें ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि उसमें अर्थमेटिक और भी हाई लेवल का होता है, क्योंकि बैंकिंग में आपको पता है कि अर्थमेटिक बहुत हाई लेवल का होता है, ठीक है। चलिए ठीक है, ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही है। आप तो आप maths प्रीमियम बैच ज्वाइन कर लेना। maths प्रीमियम बैच के बारे में अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना, सजेस्ट करना, अगर आपको अच्छा लगता है तो, और नहीं तो बेकार क्यों दूसरे को बर्बाद करोगे ज़िंदगी। अगर तुम्हें खुद ना समझ में आ रही मेरी बातें तो दूसरों को कभी भी वो सजेस्ट मत करना। अगर तुम्हें समझ में आ रही है कि नहीं दिस इज गुड और वो फायदा होगा तो फिर आप सजेस्ट करना, ठीक है बच्चों। हाँ बिल्कुल, एसएससी एमटीएस हो, ssc cgl हो, कुछ भी हो, सब चीज़ है। टेस्ट सीरीज तो बच्चे मैं उसमें दूंगा ही अपना अलग से ही, मतलब जो मैं पढ़ाता हूँ उसका वीकली टेस्ट तो वो होगा ही आपको।
एनटीपीसी का भी maths उसमें कवर हो जाएगा, बिल्कुल अर्थमेटिक पूरा एनटीपीसी का उसमें क्लियर हो जाएगा। धर्मेंद्र, मैंने बोला ना कि आप एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हो, बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, सीटेट, सीटेट का पेपर दे रहे हो या स्टेट लेवल दे रहे हो, यूपी पुलिस, बिहार पुलिस, कुछ भी दे रहे हो, तो जो एक maths होता है ना, वो maths में इतना करवा दूंगा, उसमें अर्थमेटिक का पूरा कॉन्सेप्ट। जनरली समय तो अर्थमेटिक होता है, ssc cgl में एडवांस थोड़ा सा ज्यादा होता है, तो ये पहले अर्थमेटिक का बैच है, बाद में फिर एडवांस का शुरू होगा। तो मतलब आपको कहीं से कोई नंबर्स में प्रॉब्लम नहीं आएगी। और साथ में नंबर सिस्टम भी है, अर्थमेटिक में नंबर सिस्टम भी इंक्लूडेड है, अर्थमेटिक में इसमें नंबर सिस्टम भी इंक्लूडेड है, ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो आज के लिए मेरे ख्याल से बच्चे इतना ही। और कोई डाउट है, किसी को कुछ सवाल है, कहीं कुछ आपको, जैसे एक बच्चा पूछा था सर मतलब कंसंट्रेशन कैसे बनाएं। देखो बच्चे, कंसंट्रेशन के लिए मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपको रियलिटी में थोड़ी सी कंसंट्रेशन को इंक्रीज करना है तो एक चीजें को आपको समझना होगा। देखो मैं एक चीज आपको बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं, देखो आप, मतलब मैंने, मेरे भी टीचर ने मुझे कभी समझाया था कि how to increase concentration. देखो बच्चे, एक चीज मैं आपको बताता हूं, सबसे पहले तो क्या होता है कि मैक्सिमम बच्चों में जो डिमेरिट होती है कि सिटिंग नहीं होती है। आप सिटिंग नहीं कर सकते हो, आप लगातार दो घंटे जो है टेबल चेयर पे बैठ नहीं सकते हो, आप जो है लगातार दो घंटे टेबल चेयर पे आप नहीं बैठ सकते हो, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स है। आप बैठ नहीं सकते हो टेबल चेयर पे। तो टेबल चेयर पे बैठना सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप टेबल चेयर पे बैठ के पढ़ो, पहली चीज है। जो आप पढ़ते हो ना कि आप लेट गए सोफे पे और फिर बुक लेके पढ़ रहे हैं, उससे क्या होता है, इसका साइंटिफिक रीजन है कि जब आप बैठते हो इस तरीके से स्ट्रेट, तो आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बिल्कुल सही तरीके से होता है, माइंड में एक्स्ट्रा ब्लड जाम नहीं होता। अगर आप लेट जाते हो ना तो क्या होता है कि यहाँ ब्लड का ज्यादा मतलब कह सकते हो सर्कुलेशन रुक जाता है, तो क्या होता है कि हमारी कंसंट्रेशन पावर वहीं वीक होती है, जब हम पढ़ते हैं उन चीजों को भूल जाते हैं। तो जब भी आप बैठा करो टेबल चेयर पे बैठ के फुल्ली कंसंट्रेटेड। दूसरा, सिटिंग कैपेसिटी बढ़ाओ। क्या होता है कि आप हर दस मिनट बाद उठ जाते हो, आप हर दस मिनट बाद मोबाइल चेक करते हो, मतलब यह पहले डिसिप्लिन लाओ। अगर आप पूरे दिन भर में एक ही घंटा पढ़ते हो तो उस ड्यूरिंग में आपका मोबाइल पे ध्यान नहीं होना चाहिए। मोबाइल कहीं दूर ऑफ करके रख दिए या कहीं दूसरे कमरे में रख दिए, यहाँ बैठे हुए बुक और कॉपी के साथ, और हमें देखा कि हमारा बारह बजे से क्लास है तो बारह से एक हमें पढ़ना है, तो बारह से एक पढ़ना है तो मतलब बारह बजे हम बैठ गए आराम से, बारह बज के पांच मिनट या बारह बज के एक मिनट नहीं होनी चाहिए, दो मिनट पहले आके बैठ गए, रिलैक्स किए, थोड़ी उधर देखे, और कुछ भी एक घंटा मान लो तुम maths बना रहे हो, नहीं पढ़ने में मन लग रहा है, maths एकदम नहीं बन रहा है, नींद आ रही है, कोई बात नहीं, रख दो maths, दूसरा सब्जेक्ट उठा लो, कुछ ना दिखे तो नॉवेल उठा लो, न्यूज़पेपर उठा लो, लेकिन कसम खा लिए कि एक घंटा बैठना है तो पढ़ना है। तो पहले तो क्या एक सीटिंग बढ़ाओ, अपनी सीटिंग की जो कैपेसिटी है, बैठने की कैपेसिटी वो बढ़ाओ। एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा पढ़ने की आदत डालो, कुछ भी पढ़ो, बुक्स पढ़ो, नॉवेल्स पढ़ो, न्यूज़पेपर पढ़ो, कुछ भी पढ़ो, लेकिन पढ़ो, ठीक है, पहली चीज है। और जितना ज्यादा से ज्यादा मोबाइल से, लैपटॉप से दूर रहो उस ड्यूरिंग में। उस ड्यूरिंग ये नहीं कि लैपटॉप भी रख दिए, मोबाइल भी रख दिए, हम पढ़े भी जाने, एक मैसेज भी चेक कर लिए, एक मैसेज का जवाब भी दे दिए, ये गलत है। इस चीजों को नहीं, ऐसे नहीं पढ़ाई होती है।
ऐसे नहीं पढ़ाई होती है। पढ़ाई का एक अलग, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो हंसते खेलते बना, तो वो एक अलग पार्ट होता है। आप एवरेज हो ना, अगर आप एवरेज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तो हो नहीं, आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी की तरह क्यों चलने की कोशिश करते हो? वह एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं कि जो हंस रहे हैं दिन भर ऐसे खेल रहे हैं और सेलेक्ट हो जाते हैं, उनकी बात नहीं करता हूं मैं, एवरेज स्टूडेंट की बात कर रहा हूं। तो एवरेज स्टूडेंट के लिए मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि पहले सिटिंग की कैपेसिटी डालो, पहली चीज है। दूसरा जो है सुबह उठने की आदत लो, और दूसरा एक आप मेडिटेशन कर सकते हो। मेडिटेशन में क्या होता है कि आप जो है आंखें बंद करके कुछ देर शांत, कुछ नहीं सोचना है, आंखें बंद करके बिना सोचे हुए पांच मिनट रहना है। मैं आपको फिर बता रहा हूं, आप जैसे आंखें बंद करोगे ना, अभी तो आपको कुछ दिमाग में नहीं आ रहा, लेकिन जैसे आपने आंखें बंद किया दुनिया भर की सारी निगेटिव बातें तुम्हारे दिमाग में आ जाएगी। एक बार करके तुम देखना, एक बार तुम करके देखना कि तुम आंखें बंद करना और कुछ मत सोचना। जैसे आंखें बंद करोगे कुछ नहीं सोचोगे, जितनी निगेटिव बातें हैं ना तुम्हारे दिल में, सारी निगेटिव बातें आ जाएगी, सारी निगेटिव बातें क्या आ जाएगी, आ जाएंगी, और एकदम भूचाल सा आ जाएगा। लेकिन आंखें नहीं खोलना है, कोई दिक्कत नहीं है। स्लोली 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 रोज दस मिनट पांच मिनट इस तरीके से सोचना। धीरे धीरे क्या होगा कि वो जो बातें आएंगी ना सारी निगेटिव, वो जितनी तुम्हारे अंदर में छिपी हुई है निगेटिव बातें, वो सारी निगेटिव बातें धीरे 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 चलती चली जाएंगी। कुछ दिनों बाद, दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन बाद क्या हो जाएगा, तुम्हारा मन बिल्कुल शांत हो जाएगा, तुम्हें कुछ ऐसी बातें ही नहीं आएंगी। और धीरे धीरे इसी को कहते हैं कंसंट्रेशन, मेडिटेशन। और धीरे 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 क्या होगा, तुम किसी एक पॉइंट पर खुद को मेडिटेट, कंसंट्रेट करने लगोगे, उससे तुम्हारी क्या होगी, कंसंट्रेशन पावर ऐसे ही इंक्रीज होती है। तो जो अपने अंदर देखो, हर इंसान के अंदर पॉजिटिव वाइब्स होते हैं, निगेटिव वाइब्स होते हैं। तो निगेटिव वाइब्स को निकालने का सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आप आंखें बंद करके कुछ मत सोचो, जितनी नेगेटिव वाइब्स हैं सब दिमाग में घूमने लगेगा और सर लगेगा फट जाएगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। Slowly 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 आप ये करके देखना। अभी मैं ज्यादा बताऊंगा इसके बारे में तो आप सोचोगे पता नहीं सर क्या बाबा बन गए, ऐसा नहीं। आप इसको पांच दिन करके देखो। कल मैं पूछूंगा कितने बच्चों से कि कितने बच्चों ने आंखें बंद किया और सोचा, कुछ नहीं सोचना, फिर तुम्हारे दिमाग में क्या आया, ठीक है। मैं कल सुबह आपसे पूछूंगा कि, कि मतलब जब आप आंखें बंद किए तो तुम्हारे दिमाग में सबसे पहले क्या आया, ठीक है। तो उससे पता चल जाएगा कि आप कहां सबसे ज्यादा निगेटिविटी कहां रखी हुई है आपके अंदर, ठीक है। चलिए बच्चों आज के लिए इतना ही है, मेरे ख्याल से काफी ज्यादा हो गया। I am taking class in morning along with Trump, okay Kim Jong, सही है, चलो गुड गुड गुड, सही है। <laughs> देखो किम जोंग भी आ गए, सही है भैया, मैं तो इंटरनेशनल हो गया। आप वाराणसी में ऑफलाइन क्लास नहीं देंगे जब से केरियर पावर बंद हुआ है हमारे प्रिपरेशन। कोई बात नहीं अंकित, यहाँ से आप पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए ठीक है बच्चों, और कोई प्रॉब्लम, किसी कोई दिक्कत तो मैं, मेरी बात मानोगे? कल जो है मैं उम्मीद करूं कि कल जो है आप इस टाइमिंग, मतलब कल मैं जब आपसे पूछूं कि तुमने मेडिटेशन पांच मिनट किया या नहीं किया, तो जवाब दोगे, लिखो yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Class कितने बजे स्टार्ट होती है बच्चे? डेली क्लास जो होती है बारह बजे स्टार्ट होती है और यह सिक्सटी डेज Master Plan है, यह सिक्सटी डेज Master Plan है। डेली बारह बजे क्लास होती है। इस टॉपिक में, इस बैच में अभी तक मैं पढ़ा चुका हूँ percentage, profit loss, simple interest, compound interest, ratio, mixture, average, ages, time and work and pipe and cistern चल रहा है। अब टाइम एंड डिस्टेंस होगा नेक्स्ट वीक, उसके बाद एडवांस शुरू हो जाएगा, ठीक है, नंबर सिस्टम साथ में इंक्लूडेड, तो इसके लिए आप तैयार रहना, ठीक है बच्चों। तो फिर कल मिले, चलिए ठीक है बच्चों, तो पढ़ते रहिए, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना, लाइक करना। और फिर मैं लास्ट में ये बताऊंगा कि प्रीमियम बैच जो है हमारा SSC adda247 पे प्रीमियम बैच, उसको अपने दोस्तों को सजेस्ट करना, ठीक है, अगर आपको सही लगता है तो, ठीक है। चलिए फिर तब आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट डे कल।
यार मुझे maths बिल्कुल समझ में नहीं आती है। यार घर पे तो क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन पेपर में क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो पाते हैं maths के। यार maths बहुत टफ है। ऐसे कई सवाल आपने सुने होंगे। इन सभी सवालों का जवाब ये है, लैक ऑफ बेसिक कॉन्सेप्ट। चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, या आप टेट की तैयारी कर रहे हो, या आप स्टेट लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, या आप फोर्थ क्लास में हो या फिफ्थ क्लास में हो या टेंथ क्लास में हो, किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हो, हर जगह maths जरूरी हो जाता है। चाहे आप आईएएस का पेपर दे रहे हो, चाहे आप प्यून का पेपर दे रहे हो, हर एग्जाम में कहीं ना कहीं maths इंपॉर्टेंट है। और maths को सही करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? आपका बेसिक कॉन्सेप्ट का क्लियरेंस। तो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट को सही करने के लिए, जो आपका maths का एक डर है, उस डर को भगाने के लिए मैं लेके आ रहा हूँ रात में आठ से नौ let's play with maths only on adda247। यार मुझे maths बिल्कुल समझ में नहीं आती है। यार घर पे तो क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन पेपर में क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं हो पाते हैं maths के। यार maths बहुत टफ है। ऐसे कई सवाल आपने सुने होंगे। इन सभी सवालों का जवाब ये है, लैक ऑफ बेसिक कॉन्सेप्ट। चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, या आप टेट की तैयारी कर रहे हो, या आप स्टेट लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, या आप फोर्थ क्लास में हो या फिफ्थ क्लास में हो या टेंथ क्लास में हो, किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हो, हर जगह maths जरूरी हो जाता है। चाहे आप आईएएस का पेपर दे रहे हो, चाहे आप प्यून का पेपर दे रहे हो, हर एग्जाम में कहीं ना कहीं maths इंपॉर्टेंट है। और maths को सही करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? आपका बेसिक कॉन्सेप्ट का क्लियरेंस। तो आपके बेसिक।